Hello everyone, welcome on YouTube. YouTube पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। वेलकम, नमस्कारम, सुस्वागतम, आदाब, सत श्री अकाल सभी को। Very good evening to all of you. सभी को मेरा ऑडियो वीडियो क्लियर जा रहा है क्या, एक बार मुझे बता दीजिए, तो कहानी को आज की शुरू करते हैं। चलिए, सभी को ऑडियो वीडियो क्लियर है क्या, एक बार मुझे बता दीजिए, देन फिर कहानी को मैं शुरू करूँ। क्लियर है? ठीक है, चलिए आज की कहानी को शुरू करते हैं। आज की कहानी को शुरू करने से पहले भाई जिसने अभी तक टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है वो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना। आगे की क्लासेस की लिंक भी जो है आ, वो सब नोटिफिकेशन लिंक सारी चीज़ें आपको टेलीग्राम ग्रुप पर ही देखने को मिलेंगी। ठीक है, अब point number two, point number two है कि हम holkar dynasty को पढ़ रहे थे। कल हमने पार्ट वन पढ़ा था, कल हमने पढ़ा था अठारह सौ अट्ठारह तक कि भाई अब किस तरीके से सब्सिडरी अलायंस जो है वो कर लिया गया है तुकोजी राव होलकर के बेटे के द्वारा, मल्हार राव होलकर सेकंड के द्वारा, और अब किस तरीके से कहानी आगे बढ़ती है वो कहानी को आज की क्लास में हम करेंगे। आज की कहानी जो है वो कुछ इस तरीके से चलेगी कि आ, हम इंडिपेंडेंस तक लेके चलेंगे कि भारत की आज़ादी तक या मर्जर तक जो विलय पत्र पर साइन किया था यशवंत राव होलकर साहब ने, तो वहाँ तक की कहानी आज हम पढ़ेंगे। इसी में आपको मैं बहुत सारे कंस्ट्रक्शन के बारे में बताऊंगा जो कि आपकी वन डे एग्जाम जितनी भी होती है, चाहे मैं VYAPAM के एग्जाम की बात कर लूँ, पीईबी के एग्जाम की बात कर लूँ या पीएससी प्रीलिम्स की बात कर लूँ, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। अब कैसे इंपॉर्टेंट रहेगा, तो जैसे हमने कुछ चीज़ें देखी थी कि भाई राजवाड़ा का निर्माण जो है वो किसने करवाया है ना, लेकिन बहुत सारी चीज़ें अब आप को देखने को मिलेंगी, जैसे लाल बाग का निर्माण किसने करवाया, छतरी बाग का निर्माण किसने करवाया, माणिक बाग का निर्माण किसने करवाया, संयोगितागंज जो है किसने बसाया है ना, कृष्णपुरा जो है वो किसके द्वारा बसाया गया, ऐसे तमाम क्वेश्चन जो है इससे रिलेटेड पूछे जा सकते हैं, है ना। फिर कुछ आर्किटेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, यशवंत सागर डैम से रिलेटेड है ना, यशवंत एम वाई हॉस्पिटल से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो फैक्चुअल डेटा वाला जो है अब इसमें आएगा, तो इसीलिए क्लास को पूरा देखना, जो जो चीज़ें हैं उनको नोट डाउन कर लेना। आज आपको पेन पेपर का भी सहारा लेना पड़ेगा क्योंकि कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट मैं लेके आया हूँ, तो उनको आपको लिखना ही पड़ेगा, वो स्लाइड में नहीं है तो उनको आप लिख लीजिएगा। ठीक है, तो आज की कहानी को शुरू करते हैं। ठीक है, चलो अब कहानी को शुरू करते हैं। आज अटेंडेंस बड़ी कम दिख रही है, क्या बात है, कमजोर अटेंडेंस, मतलब मज़ा नहीं आ रहा पढ़ने में, ऐसा लग रहा है कि मज़ा नहीं आ रहा पढ़ने में, क्या ऐसा ऐसा लग रहा है कि आ, होलकर ही पढ़ना है, एक ही डायनेस्टी पढ़ने की इच्छा है, ऐसा कुछ है क्या कि इसी में थक गए, बोले इतना कौन पढ़ाता है, ऐसा कुछ।
चलिए, मैं तो आप लोगों के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट अच्छी न्यूज़ लेके आने वाला था, पर अब क्या ही बताएं आपको, बाद में कभी बताएंगे। चलिए, तो आज की कहानी को शुरू करते हैं। हम थे किस पर, मल्हार राव होलकर सेकंड को हम पढ़ रहे थे, उसी के आगे नेक्स्ट हम पढ़ने जा रहे हैं किसको, मार्तंड राव होलकर को पढ़ने जा रहे हैं, है ना। अब जो हमने देखा था यशवंतराव होलकर के टाइम पर जो पीक पर पहुंच गया था साम्राज्य, ऐसा पीक पर पहुंच गया था holkar vansh की, आ, अगर हम उस टाइम की बात करें तो पंजाब तक का क्षेत्र, आगरा तक का क्षेत्र, राजस्थान तक का क्षेत्र जो है वो सब कुछ किसके अंतर्गत आ रहा था, तो वो होलकरों के अंतर्गत आ रहा था। अब कहानी जो है वो बदल रही है, क्योंकि यशवंतराव होलकर के बेटे आते हैं, वो सब्सिडरी अलायंस वेलेस्ली के द्वारा जो दिया जाता है उसे ज्वाइन कर लेते हैं, और उसके बाद ये ब्रिटिश प्रोटेक्टरेट एक ब्रिटिश की अंग्रेजों की एक छावनी सा बन गया है। अब छावनी सा बन गया है। अब इसके बाद क्या है, अब अंग्रेज हर तरीके से इसमें रूल कर रहे हैं, लेकिन अब जो रूलर आए हैं वो कैसे रूलर है, वो कमजोर शासक है, उन्हें पता ही नहीं है कि उन्हें किस तरीके से शासन करना है। एक टाइम पर अंग्रेजों से लोहा लेने के लिए एक ऐसा व्यक्ति था जिसे अंग्रेज कांप रहे थे, और अब आप देख रहे हैं कि अंग्रेजों की छावनी जो है वो इंदौर में होलकर स्टेट में आपको बनी हुई देखने को मिल रही है। अब मल्हार राव होलकर के बाद में अगला कौन आता है, तो मार्तंड राव होलकर जो है ये अगले आते हैं। अब यहाँ पर आपको ध्यान देने वाली बात क्या है, तो इंपॉर्टेंट चीज जो है इसमें वो आपको ये देखने को मिलेगी कि ये मार्तंड राव होलकर जो है, है ना, इनका टाइम पीरियड अगर आप देखेंगे, इनका टाइम पीरियड अगर आप देखेंगे तो सिर्फ दो महीने के लिए इन्होंने राज किया था, मतलब पूरे दो महीने भी राज नहीं किया था। इसीलिए जब आपसे पूछा जाता है कि सबसे शॉर्टेस्ट टेन्योर holkar vansh में किसका रहा, तो सबसे छोटा कार्यकाल जो है वो हमें किसका लिखना है, शॉर्टेस्ट टेन्योर किसका लिखना है, तो मार्तंड राव होलकर का लिखना है। किसका लिखना है, मार्तंड राव होलकर का लिखना है। It is very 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 important, इसको मार्क कर लीजिएगा, एग्जाम में बिल्कुल पूछा जा सकता है, है ना, बिल्कुल एग्जाम में पूछा जा सकता है। अब मार्तंड राव होलकर की बात करें तो मार्तंड राव होलकर का जन्म 1830 में हुआ, डेथ कब हो गई, अठारह सौ उनपचास में हो गई। जस्ट इमेजिन 19 साल की उम्र है, 20 साल में तो गद्दी देते थे, मतलब ये क्या रहा, ये रिजेंट के अंतर्गत रहे हैं, किसी संरक्षणकर्ता के अंतर्गत रहे हैं कि राज उन्होंने किया, बस नाम मार्तंड राव होलकर का था। पर चूंकि नाम मार्तंड राव होलकर का था, इसीलिए हम जो क्रोनोलॉजी पढ़ते हैं, जो हम लाइनेज पढ़ते हैं, उसमें हमें इनका नाम याद रखना पड़ता है, क्या, मार्तंड राव होलकर का। अब मार्तंड राव होलकर के बारे में थोड़ा सा समझ लीजिए। मार्तंड राव होलकर को एडॉप्ट किसके द्वारा किया गया था, तो गौतमी बाई के द्वारा एडॉप्ट किया गया था। अब सर गौतमी बाई कौन थी, तो गौतमी बाई मल्हार राव होलकर सेकंड, जो इनके पहले अपन ने पढ़े हैं, उन्हीं की बीवी थी कौन, गौतमी बाई, है ना, और उन्होंने मार्तंड राव होलकर को जो है एडॉप्ट किया है। अब इनके साथ में एक और है कृष्णाबाई होलकर, या इन्हीं को केसरीबाई होलकर कहा जाता है, ये थोड़ा सा ध्यान देना, है ना, इन्हीं को कृष्णाबाई होलकर को ही केसरीबाई होलकर कहा जाता है। इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है, आगे चलकर ये आपको फिर से मैं फैक्चुअल डेटा में लास्ट में बताऊंगा इनके बारे में, है ना। ये कौन है, ये जो गौतमी बाई है इनकी सास है, मदर इन लॉ है। किसकी मदर इन लॉ है, गौतमी बाई की मदर इन लॉ है कृष्णाबाई, या इन्हीं को हम क्या कहते हैं, केसरीबाई होलकर कहते हैं। ये कौन हो गई है, तो ध्यान देना, ये मदर इन लॉ मतलब यशवंतराव होलकर की वाइफ है कृष्णाबाई होलकर, इसीलिए ये इंपॉर्टेंट है। इनकी छतरी भी अपने लिए इंपॉर्टेंट रहेगी। तो कृष्णाबाई होलकर कौन है, तो यशवंतराव होलकर जो थे, जिन्होंने इतना राजपाट बढ़ाया था, उन्हीं की वाइफ है कृष्णाबाई होलकर। तो थोड़ा सा विशेष विशेष तौर से आपको ध्यान रखना है। फिर रूल अपन ने देख लिया 1934 में, 1834 में इन्होंने रूल किया है, केवल दो महीने के लिए रूल किया है, वो भी पूरी तरीके से रूल जो है वो नहीं किया था। अब हुआ क्या है कि इन्हें एडॉप्ट तो कर लिया, इन्हें एडॉप्ट तो कर लिया गया था मार्तंड राव होलकर को, लेकिन जनता इन्हें एक्सेप्ट नहीं करना चाह रही थी और जनता का बहुत ज़्यादा प्रेशर था। इसी वजह से अंग्रेजों ने इनको नलीफाई कर दिया, इनके अधिकार को नलीफाई कर दिया और इन्हें हटा दिया गया, है ना। ऐसा कहा जा रहा था कि भाई गौतमी बाई जो है वो चाह रही है कि वो एक राज करे, इस वजह से सब कर रही हैं, तो इसीलिए इन्हें क्या कर दिया गया, इन्हें गद्दी से हटा दिया गया। तो क्वेश्चन पूछा जाए, जनता के दबाव में जनता के दबाव में ऐसा कौन सा होलकर वंश का शासक था जिसे अंग्रेजों ने हटा दिया था? तो सबसे पहले क्या ढूंढेंगे, मार्तंड राव होलकर को ही हम ढूंढेंगे, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा विशेष तौर पर ध्यान रखना। अब मार्तंड राव होलकर के बाद अगला जो आता है इसका नाम क्या है, हरिराव होलकर। चलो एक गुड न्यूज दे देता हूं आपको। गुड न्यूज है, आज की क्लास ज्यादा बड़ी नहीं होगी, टेंशन मत लो, मुझे भी समझ में आ गया कि ज्यादा पढ़ना भी आपके लिए हानिकारक हो रहा है, है ना। अब दूसरा देखो, <laughs> इसके बाद कौन आ रहे हैं, तो हरिराव होलकर आ रहे हैं, है ना। कौन आ रहे हैं, हरिराव होलकर। जन्म कब हुआ है, सत्रह सौ पंचानवे में, डेथ कब हुई है, अठारह सौ तिरानवे में। ये कौन है, हरिराव होलकर कौन है? तो अभी जो हमने देखा मार्तंड राव होलकर को, है ना, उसके बाद में हरिराव होलकर को लाए। ये भी कौन है, ये भी एडॉप्टेड है, क्योंकि मल्हार राव होलकर सेकंड के अपना कोई बच्चे नहीं थे। तो पहले वहां पर हमने देखा मार्तंड राव होलकर को, वहां पर कहानी नहीं जमी, तो अब बदलकर किसको लेके आए, ये बंदे को लेके आए, नाम है हरिराव होलकर। अब ये हरिराव होलकर भी एडॉप्टेड होंगे, जी हाँ। ये कौन थे, तो यशवंत राव होलकर के एक भाई हुआ करते थे। यशवंत राव होलकर के अपन ने पढ़े थे कि भाई उनके तीन भाई थे, यशवंत राव होलकर के तीन भाई थे, मल्हार राव होलकर, काशीराव होलकर और विठ्ठोजी होलकर। ये विठ्ठोजी राव होलकर जो है, है ना, अरे मांझा, चलिए, ये जो विठ्ठोजी राव होलकर है, है ना, ये विठ्ठोजी राव होलकर के लड़के हैं, है ना। विठ्ठोजी राव होलकर के लड़के कौन है, ये है हरिराव होलकर। विठ्ठोजी राव होलकर के लड़के कौन है, हरिराव होलकर जो है विठ्ठोजी राव होलकर के लड़के हैं। पॉइंट नंबर वन याद रखना। अब ये विठ्ठोजी राव होलकर के बारे में कल किसी ने, एक बच्चे ने मुझे मैसेज किया था, बड़ा ही अच्छा मैसेज लगा मुझे कि उन्होंने ईमानदारी से पढ़ा है। उन्होंने कहा सर यशवंत राव होलकर को और विठ्ठोजी राव होलकर ये दोनों जब घायल हो गए थे तो घायल होने के बाद ये नागपुर में गए भोसले के पास में। मैंने कहा जी हाँ। बोले उसके बाद में आपने बताया कि यशवंतराव होलकर जो है वो भाग निकले, विठ्ठोजी राव होलकर का क्या हुआ? तो मैंने बताया था कल भी आपको कि विठ्ठोजी राव होलकर भी भाग निकले थे, किसके साथ में, यशवंतराव होलकर के साथ में, ठीक है। उसके बाद में आगे चलकर कहानी ये हुई कि ये विठ्ठोजी राव होलकर जो है ना, इनको जो पेशवा बाजीराव द्वितीय था, वो पेशवा बाजीराव द्वितीय ने पकड़ लिया था जब ये दक्षिण की ओर सफ़र कर रहे थे, है ना, और उस टाइम पर पकड़कर इन्हें कैद कर कर इन्हें हाथी से कुचलवा दिया था। क्या करा था? विठोजी राव होलकर को पेशवा बाजीराव द्वितीय के द्वारा और सिंधियाओं के द्वारा क्या कर दिया गया था? कुचलवा दिया गया था हाथी के अंतर्गत, हाथी के पैरों के अंतर्गत। और ये चीजों का गुस्सा ही तो था जिसलिए बैटल ऑफ पूना आपने देखी 1802 में जो हमने देखी थी बैटल ऑफ पूना, जिसमें पेशवा को ही हटा दिया था यशवंतराव होलकर ने, वो इसी चीज के गुस्से में कर रहे थे वो कि भाई विठोजी की तुमको मतलब ऐसे जान लेने का क्या हक बनता है। अब तो आपको समझ में आ गया विठोजी राव होलकर की कल वाली कहानी। अब विठोजी राव होलकर के ही बेटे हैं हरिराव होलकर और इन्हें बनाया जाता है अगला शासक। अब ये कब से कब तक रहते हैं? तो 1834 से लेकर 1843 तक, 9 साल तक जो है ये रूल करते हैं। लेकिन वही चीज है कि कुछ है नहीं इसमें, है ना, इन्होंने कुछ काम ऐसे नहीं किए जो हमारे लिए पढ़ने के हैं। बाकी आप देखोगे तो बुक्स में इनके बारे में जिक्र भी नहीं है, पर मैं चूंकि पूरी क्रोनोलॉजी आपको बताना चाहता हूं इसलिए मैं एक एक बंदे को लेके आया हूं। अब इनका बस एक ही काम है कि इन्होंने क्या किया, इनका भी कोई बेटा नहीं था तो इन्होंने एडॉप्ट किया है, इन्होंने भी फिर एडॉप्ट किया है। और इन्होंने किसको एडॉप्ट किया है? खांडेराव होलकर थर्ड को एडॉप्ट किया है। किसे एडॉप्ट किया है? खांडेराव होलकर थर्ड को इन्होंने एडॉप्ट किया है। अब खांडेराव होलकर कौन है? तो बापूजी राव होलकर के बेटे हैं, है ना। और बापूजी राव होलकर कौन है? तो होलकर राज्य के एक जमींदार है, सिंपल सा लॉजिक, ठीक है। होलकर राज्य के एक जमींदार है बापूजी राव होलकर, और उनका बेटा था खांडेराव होलकर जिसको हरिराव होलकर ने अडॉप्ट कर लिया है। बस इतना आपको पता होना चाहिए, है ना। अब ये जो खांडेराव होलकर है, अब इसके बारे में हम बात करेंगे कि भाई ये खांडेराव होलकर जो है वो कौन है। अब खांडेराव होलकर थर्ड, अब खांडेराव होलकर थर्ड में आप एक चीज देख पा रहे होंगे कि सर इसमें तो कुछ लिखा ही नहीं है, सब कुछ ही गायब है। खांडेराव होलकर का टाइम पीरियड देखो, मात्र एक साल ये रह पाए, है ना। इनके टाइम में बस एक चीज हुई कि राजा भाऊ फड़से नाम के एक दीवान जो है अडॉप्ट कर दिए गए थे। देखिए 3 से 4 दीवान आपको पढ़ने रहेंगे, ध्यान से समझना, 3 से 4 दीवान आपको पढ़ने रहेंगे। और ये दीवान कौन हुआ करते थे? तो जैसे पेशवा नहीं हुआ करते थे वैसे ही ये दीवान। अब दीवान जब हम कहते हैं तो हमारे दिमाग में आता है कि सर बस वो आ, राजस्व से रिलेट करते होंगे, बही खाता देखते होंगे, अकाउंट सेक्शन देखते होंगे। नहीं, यहाँ पर दीवान की परिभाषा ऐसा है कि दीवान जो है वो एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म लेके आएंगे, इकोनॉमिकल रिफॉर्म लेके आएंगे। इसके लिए दीवान को जो है नियुक्त किया जाता था कि भाई किस तरीके से प्रजा और अच्छे से ग्रो कर पाए, अर्थव्यवस्था और अच्छे से हो पाए, उसके लिए दीवान जो है रहा करते थे। तो खांडेराव होलकर ने किसको रखा? राजा बाबू फणसे को रखा। और आगे चलकर 2-3 राजा और रखेंगे दीवान को, और वो अपने लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो बस ये आप दीवान को अलग से एक, एक छोटी सी जगह में ऐसा चार्ट सा बना लेना और उसमें कर देना कि भाई किसके टाइम पर कौन दीवान रहा। अब तिरालीस में सत्ता संभाली, चौवालीस में डेथ हो गई, है ना। लेकिन इनके टाइम पर क्या हुआ है, पहला हाई स्कूल होलकर स्टेट में, होलकर राज्य में पहला हाई स्कूल जो है उसकी शुरुआत इन्होंने कर दी। और इन्हीं के टाइम पर एक रेसिडेंशियल स्कूल, अब रेसिडेंशियल स्कूल क्या होता है तो आपने देखा होगा जहां हॉस्टल की सुविधा रहती है, है ना। रेसिडेंशियल स्कूल जो है होलकर राज्य में वो भी इन्हीं ने चालू करवाया था, किसने, खांडेराव होलकर ने। तो ये दोनों पॉइंट अपने लिए इंपॉर्टेंट है। और एक है तीसरा राजा भाऊ फड़से का इंपॉर्टेंट है। बाकी हरीरा खांडेराव होलकर में कुछ भी हमारे लायक पढ़ने लायक जो है वो नहीं बचता है। अब खांडेराव होलकर के बाद में अब अगला कौन आ रहा है, तुकोजी राव होलकर द्वितीय आ रहे हैं। तुकोजी राव होलकर जो है, अब देखो यहां पर पीछे आओ, ये जो है इनकी भी कोई संतान नहीं है, बहुत कम उम्र में खांडेराव होलकर जो है वो चल बसते हैं। अब इनके लिए भी कुछ नहीं है तो एडॉप्ट इन्होंने किसको किया, तुकोजी राव होलकर द्वितीय को जो है एडॉप्ट किया था। अब आपसे क्वेश्चन कैसा आ सकता है कि भाई तुकोजी राव होलकर, तुकोजी राव होलकर द्वितीय जो है इनका वास्तविक नाम क्या था? तो याद रखना यहां से कहानी इंपॉर्टेंट है। अब वापस से इंपॉर्टेंट हो गया, वो जो ऐसे छोटे मोटे थे वो मैंने आपको बता दिए। यहां से कंस्ट्रक्शन वर्क जो है वो चालू होता है, इसीलिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। अब देखिए तुकोजी राव होलकर की अगर बात करें तो तुकोजी राव होलकर कब से कब तक रहे हैं, तो सबसे पहले देखिए टाइम पीरियड 1844 से 1886। अठारह की क्रांति में कौन मिलेंगे, तुकोजी राव होलकर सेकंड मिलेंगे। अठारह में कांग्रेस की स्थापना होगी, कौन मिलेंगे, तुकोजी राव होलकर मिलेंगे, है ना। इसीलिए बंदा वेरी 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 इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, विशेष तौर पर ध्यान रखना इनका, विशेष तौर पर। अब क्वेश्चन क्या पूछ लिया जाएगा, किस राजा का दूसरा नाम जसवंत राव होलकर हुआ करता था, किस राजा का दूसरा नाम जसवंत होलकर या जसवंत राव होलकर हुआ करता था? तो इन्हीं का वास्तविक नाम क्या है, तो इन्हीं का वास्तविक नाम क्या है, इनका वास्तविक नाम है जसवंत राव होलकर। तुकोजी राव होलकर तो अब चूंकि राजा बना रहे थे तो बड़ी पोस्ट देनी थी, जैसे हमने देखा कि भाई अकबर को क्या है उपाधि एक तरीके से मिली हुई थी। फिर आ, हम बात करें अलाउद्दीन खिलजी की, तो अलाउद्दीन खिलजी तो राजा बनने के टाइम उसने उपाधि ली थी ना एक तरीके से, अलाउद्दीन खिलजी को फिर आगे चलकर कहलाया था। बस वैसे ही यहाँ पर आप क्या देखते हो कि जो तुकोजी राव होलकर सेकंड है, है ना, ये दो बार राव आ गया है, तुकोजी राव होलकर सेकंड जो है इनका ओरिजिनल नेम क्या था, जसवंत। किसके बेटे थे, संतोजी होलकर के थे। संतोजी होलकर कौन है, तो जो मार्तंड राव होलकर थे इनके चाचा है। किसके चाचा है, मार्तंड राव होलकर के चाचा है। क्लियर हुई बात, इतनी बात समझ में आई क्या आप लोगों को, इतनी बात क्लियर समझ में आई? मार्तंड राव होलकर के चाचा है संतोजी होलकर और संतोजी होलकर का बेटा है जसवंत होलकर, वही राजा बना क्या, तुकोजी राव होलकर सेकंड के नाम से। वेरी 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 इंपॉर्टेंट, विशेष तौर पर ध्यान रखना। अब इनको भी अडॉप्ट किसने किया है, देखो आप, कृष्णाबाई होलकर ने किया। मैंने कहा ना ये कृष्णाबाई होलकर कौन है, तो अभी आपने थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था वाइफ ऑफ यशवंत राव होलकर।
वाइफ ऑफ यशवंतराव होलकर, ठीक है, इसीलिए ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, है ना। कृष्णाबाई होलकर के बारे में, कृष्णाबाई होलकर और गौतमीबाई होलकर ये दोनों एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगी कि कौन क्या थी, किसने किस टाइम पर क्या काम किया, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगी, ठीक है। तो तुकोजी राव होलकर के बारे में इतनी कहानी आपको समझ में आ गई है। इंपॉर्टेंट क्या क्या है तो लिख लेना यहीं पर, कांग्रेस की स्थापना, दूसरा रिवोल्ट ऑफ 1857, दोनों किसके टाइम पर हुआ, सीधा सीधा क्वेश्चन आता है तुकोजी राव होलकर सेकंड के टाइम पर। तुकोजी राव होलकर का वास्तविक नाम क्या था, यशवंत राव होलकर था, ठीक है। तुकोजी राव होलकर के पिता का नाम क्या था, तो संतोजी राव होलकर था। इतनी चीजें आपको पता होनी चाहिए। अब आती है बारी हमारी किसकी, जो इनके द्वारा कार्य किए गए उनकी, है ना। पहले चलो ये और समझ लो, इनके टाइम पर कौन कौन अंग्रेज जो है वो होलकर स्टेट में आया था। यहां से अच्छा क्वेश्चन जो है, हाई लेवल एक क्वेश्चन जो है वो बन सकता है। देखिए इस टाइम पर ब्रिटिश रेसिडेंट कौन हुआ करता था, इस टाइम पर ब्रिटिश रेसिडेंट हुआ करता था हैमिल्टन, ठीक है। अब ये क्या होता है सर, ब्रिटिश रेसिडेंट क्या होता है, तो आपको मैंने कल वाली क्लास में बताया था कि जब सब्सिडरी अलायंस हो जाती है, जब सहायक संधि हो जाती है, तो सहायक संधि के बाद में एक व्यक्ति को दरबार में रख दिया जाता है, एक अंग्रेज व्यक्ति दरबार में रहेगा और वो सारी चीजें जो है वो देखेगा, है ना, वो सारी चीजें जो है वो देखेगा। तो यहां पर ब्रिटिश रेसिडेंट कौन था, हैमिल्टन था। और ये हैमिल्टन ने किसकी बड़ाई करी, तो ब्रिटिश संसद ने बड़ाई करी तुकोजी राव सेकंड की। क्या कहा कि भाई ये तुकोजी राव सेकंड अच्छा व्यक्ति है, ये हमारे काम आएगा तो इसे रख लो। दूसरा फिर कौन है, ब्रिटिश रेसिडेंट कर्नल दुरान, है ना, या दुरंड। अब इसको विशेष तौर पर ध्यान रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट बंदा है। क्यों इंपॉर्टेंट बंदा है, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन की जब क्रांति हुई थी तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय कौन था, यही ब्रिटिश कर्नल दुरंड था। बात समझ में आई क्या, बात समझ में आई? This is very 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 important point. Temporary agent था। अच्छा, परमानेंट एजेंट कौन था बताना जरा। हाँ, महू रीजन से, बिल्कुल। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में ये मैंने आपको पढ़ाया था, आपको याद हो तो। परमानेंट कौन था, किसकी जगह पर ये थे, किसकी जगह पर थे ये और बता दो, मजा आ जाएगा, मुझे समझ में आ जाएगा कि रिवीजन आपका कितना सही है। मैं माइक एडजस्ट कर लूँ तब तक। अब बोले सर वो रिवीजन नहीं किया ना, वही तो बात है। फिशर की जगह पे, बहुत ही गलत। फिशर था पक्का? सर मैं भी पॉलिटी के रिकॉर्डेड ले रही हूँ बिकॉज मेरी जॉब की वजह से। ठीक है। हाँ भाई कौन था?
हाँ छुट्टी पे गया था, ये तो सही है, छुट्टी पे गया हुआ था, ये तो बिल्कुल बात सही है। चलो छोड़ो, आपको नहीं याद ही नहीं है। आकाश जी कह रहे हैं रॉबर्ट हैमिल्टन, क्या बात है। चलिए <clears throat> अब अब देखो कौन है ब्रिटिश प्रेसिडेंट हैमिल्टन। तो हैमिल्टन किसकी बड़ाई कर रहा है? तुकोजीराव होलकर की बड़ाई कर रहा है। सामने ही लिखा हुआ है हैमिल्टन किसकी बड़ाई कर रहा है, तुकोजीराव की। तो क्यों बड़ाई कर रहा है? इंदौर में होगा तभी तो इसको पता होगा किसके बारे में, तुकोजीराव सेकंड के बारे में, कॉमन सेंस की बात थी, ठीक है। फिर अगला कौन सा इंपॉर्टेंट है? तो दुरंत हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि इंदौर में जब वाक्य हुआ था, जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी और सा, सादत खान ने जो हमला किया था, इंदौर रेसिडेंसी पर जो हमला किया था, उस टाइम पर कौन था? दुरंड ही था। और तुकोजी राव सेकंड ने बहुत समझाया था दुरंड को कि भैया ये भारतीय जनता है, है ना, बहुत धोएगी, तुम निकल लो, तुम्हारे बीवी बच्चों को और खजाने को मैं पहुंचा देता हूं। पर नहीं माना दुरंड और वहीं रुका, और इसी के चलते इसका एक कान चला गया था, है ना, इसका एक कान चला गया था, ठीक है। तो ये कौन है? ब्रिटिश कर्नल दुरंड जो है वो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के टाइम पर इंदौर में ही था। ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब ये ना वापस से रीराइट हो गया है, इसको मत जाना, इसकी जगह ये देखो, governor general Lord Canning. Governor general कौन था? लॉर्ड कैनिंग था। आपको पता है डलहौजी हुआ करता था, डलहौजी की नीतियों की वजह से ही डलहौजी तो चला गया, कैनिंग आया और कैनिंग के टाइम पर ही बवाल कटा था, है ना। आखिरी गवर्नर जनरल और फर्स्ट वाइसराय कौन बनेगा? कैनिंग ही बनेगा। अब कैनिंग ने प्रेस किया किसका? तिकोजी राव सेकंड का जो रोल था रिवॉल्यूशन ऑफ 1857 में, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में आ, आपको अच्छे से पता होगा ना, सिंधियाओं ने साथ दिया था भारतीयों का, ना होलकरों ने साथ दिया था भारतीयों का, है ना। इसी चीज में कि भैया तुमने हमारी इतनी मदद करी जब ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी, तो इसी के लिए एक दरबार लगा था जिसे क्या कहा जाता है? जबलपुर दरबार लगा था। क्या लगा था? जबलपुर दरबार, ठीक है। कब लगा था? 1860 पे लगा था, 1860 में लगा था। इसमें कौन आया था? लॉर्ड कैनिंग आया था। और लॉर्ड कैनिंग ने किसकी बड़ाई करी? तुकोजी राव सेकंड की। एक एक लाइन इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझ लो। क्वेश्चन कैसा आएगा कि बताइए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद में दिल्ली दरबार जैसा दरबार जो है मध्य प्रदेश के किस जिले में लगा था? इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर, भोपाल, है ना। क्या लगा है आंसर? तो याद रखना जबलपुर में लगा था। जबलपुर में जो 1860 का दरबार लगा था, अठारह सौ सत्तावन क्रांति के विरोध में जो लगा था, उसमें कौन व्यक्ति था? डलहौजी था, कैनिंग था, आयरिश था, ऐसे करके नाम दे देंगे। नाम याद क्या रखना है, कौन था? कैनिंग आया था, ठीक है। तीसरी चीज भाई, किसको किसकी बड़ाई करी गई थी 1860 के जबलपुर दरबार में? तो बड़ाई करी गई थी तुकोजी राव सेकंड की। अब सर सिंधिया की नहीं करी गई थी, सिंधिया की भी करी गई थी, है ना। डिपेंड्स ऑन ऑप्शन के ऑप्शन में आपको वो क्या दे रहे हैं, ठीक है। तो ये तीनों ही चीजों का विशेष विशेष तौर से आपको ध्यान रखना है। बट सपोर्ट नहीं किया तो प्रेस क्यों है? अरे भारत भाई ये ये कैनिंग भारतीय थोड़ी है। किसने किसी ने पूछा कि सर इसने सपोर्ट नहीं किया था तो प्रेस क्यों किया? अरे इसने भारतीयों का सपोर्ट नहीं किया था, अंग्रेजों का तो किया। ये तुकोजी राव सेकंड ने अंग्रेजों का सपोर्ट किया था, इस चीज से ये खुश था, इसी वजह से इसकी बड़ाई करी है इसने।
कंफ्यूजन। चलिए अब ये तीनों चीजें आपको समझ में आ गई होंगी, दुरंत का खेल, खेल, हैमिल्टन का खेल और आ, कैनिंग का खेल, तीनों के नाम याद रखना। क्वेश्चन ऐसा भी पूछा जा सकता है किसके कार्यकाल के टाइम पर हैमिल्टन जो है इंदौर आया था, किसके कार्यकाल के टाइम पर दुरंड इंदौर में था, है ना। तो आपको ध्यान रखना है दोनों के टाइम में क्या लगाना है आपको आंसर तुकोजी राव सेकंड लगाना है। अब इसके आगे कहानी को बढ़ाते हैं और कहानी में देखते हैं तीसरा व्यक्ति कौन है। तो तीसरे व्यक्ति को देखिए, यहां पर हमें तीसरा व्यक्ति देखने को मिल रहा है 1872 में जो आता है, नाम है लॉर्ड नॉर्थ ब्रुक, है ना। अब फिर क्वेश्चन आ जाएगा लॉर्ड नॉर्थ ब्रुक किसके टाइम पर, किस व्यक्ति के टाइम पर इंदौर आए थे, है ना, या उस टाइम पर holkar vansh का राजा कौन था जब लॉर्ड नॉर्थ ब्रुक जो है वो इंदौर पहुंचे थे। तो इंदौर पहुंचे थे 1872 में, टाइम क्या था, तुकोजी राव सेकंड। यहां से फिर से बता रहा हूं, फैक्चुअल डेटा वाले प्रीलिम्स वाले क्वेश्चन बनते हैं, वनडे एग्जाम वाले क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। इसने किस चीज का इनॉग्रेशन किया, तो नर्मदा नदी पर एक सेतु, एक ब्रिज बनाया गया था, उसका इनॉग्रेशन नॉर्थ ब्रुक करके गया था। इतना नहीं पूछेंगे लेकिन ये जरूर पूछेंगे। फिर 1876 में प्रिंस ऑफ वेल्स, है ना, प्रिंस ऑफ वेल्स ये कहां आते हैं, ये इंदौर में आते हैं, ठीक है, 1876 में। अब ये क्वेश्चन फिर से पूछा जा सकता है, this one is more important, है ना, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि किसके कार्यकाल के टाइम पर holkar vansh के वो कौन से राजा थे जिनके कार्यकाल में प्रिंस ऑफ वेल्स इंदौर आए थे, नाम क्या है, तुकोजी राव सेकंड, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन, तुकोजी राव सेकंड कहाँ गए हैं, तो तुकोजी राव सेकंड गए हैं कहां पर, दिल्ली दरबार में। वेरी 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 इंपॉर्टेंट, कहां गए हैं, दिल्ली दरबार में। अब इससे ऑलरेडी क्वेश्चन पूछा जा चुका है दिल्ली दरबार से, बस ये है कि holkar vansh का नहीं पूछा गया, ध्यान से समझना। दिल्ली दरबार जो है कब लगा है, 1877 में लगा है, 1877 में लगा है, है ना। ये इसके पहले भी दिल्ली दरबार लगे थे, याद करो दिल्ली को राजधानी बनाया था, घोषणा करी गई थी, है ना। तो ये तीसरा दिल्ली दरबार जो है वो लगाया गया था। दूसरा फिर कब लगा था, आजादी के बाद, आजादी के बाद फिर दूसरा दिल्ली दरबार लगा था जब क्वीन विक्टोरिया को सामग्री घोषित कर दिया गया था। और तीसरा दिल्ली दरबार कब लगा है, 1877 में लगा है। अब जब दिल्ली दरबार लगता था ना, तो दिल्ली दरबार ऐसा था जी साहब वाला, मतलब ब्रिटेन से कोई ऐसा बड़ा व्यक्ति आता था जिसके लिए पूरे देसी रियासत वाले जिन्होंने भी सहायक संधि कर रखी है या जो अंग्रेजों के आगे पीछे घूम रहे हैं, वो राजा महाराजा जो है वो खड़े हो जाते थे, जी साहब जी साहब जी साहब। तो इसी टाइम पर जो है कौन गए थे, यहां से holkar vansh से तुकोजी राव सेकंड गए थे, ठीक है। कौन गए थे, तुकोजी राव सेकंड गए थे। याद रखना दिल्ली दरबार थर्ड में कौन गए थे, holkar vansh से कौन था, तुकोजी राव सेकंड थे। अब इसमें सिंधिया भी जाएंगे, भोपाल के नवाब भी जाएंगे, सब जाएंगे। तो मैं एक एक करके जैसे पढ़ाऊंगा तब मैं आपको सबकी स्टोरी जो है बताते चलूंगा, क्लियर। अब यहां पर एक और चीज है, तुकोजी राव सेकंड को एक टाइटल दिया गया CII का।
और इन्हें क्वीन विक्टोरिया का काउंसिलर बना दिया गया था। अब काउंसिलर क्या है, तो क्वीन विक्टोरिया के जो पसंदीदा लोग हैं उन्हें कहा जाता था काउंसिल्स, है ना। तो वैसे ही एक काउंसिल किसे बना दिया गया है, तो तुकोजी राव सेकंड को बना दिया गया है। अब लब्बो लबाब ये है, मुद्दा ये है कि सर ये सीआईआई क्या होता है, ये कोई बता सकता है ये सीआईआई क्या है? बस इतना बता दो, कोई ऐसा जैसे आइडिया हो कि सर सीआईआई क्या है, बताओ, जब तक मैं आपके एक दो कमेंट ले लूं कुछ क्या क्या आया है। अरे जॉर्ज कैसल यहाँ थोड़ी बनेगा, नो आइडिया। चलो चलिए, आईपीएल देखते हो? आईपीएल आईपीएल देखते हो कभी, है ना? आईपीएल देखते होगे तो वहां पर आपने एक दो चीजें देखी होंगी। क्या चीजें देखी होंगी? सबसे बड़ा फैन नाम का एक अवार्ड चालू किया। क्या है भाई, आईपीएल का सबसे बड़ा फैन कौन सा है? मतलब ऐसा दर्शक जो बिल्कुल बावला हो रखा है, है ना। ये क्यों किया गया? ताकि दर्शक इंटरेस्ट लेकर मैच को देखे, पूरा मैच देखे या इस तरह की चीजें करे, तो कुछ लॉलीपॉप जो है वो दे दी जाती है ताकि ज्यादा से ज्यादा भीड़ इकट्ठी हो, है ना। तो उन्होंने एक अवार्ड चालू कर दिया। बस वैसे ही ये अवार्ड, ये क्वीन विक्टोरिया जिनको आप देख रहे हैं ना, ये क्वीन विक्टोरिया बहुत ज्यादा दिमाग वाली थी। इन्हें हर हथकंडे आते थे जिससे कि लोगों को बुद्धू बनाया जा सके, ठीक है। तो इनके द्वारा क्या चालू किए गए, कुछ अवार्ड चालू करे गए, है ना। अब मुझे पता था ये चीज में आपको दिक्कत आएगी, तो मैं पूरी कहानी आपके सामने लेके आया हूं। ये जो अवार्ड है, ये तीन तरह के अवार्ड हुआ करते थे, ठीक है। ये क्या हुआ करते थे, ये तीन तरह के अवार्ड हुआ करते थे। कभी एग्जामिनर पूछ ले आपसे तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। देखिए, अब अंग्रेजों ने 1878 में, 1878 में क्वीन विक्टोरिया के द्वारा क्या चालू करवाया, तो इन्होंने एक अवार्ड चालू करवाया, order of the Indian empire. मतलब ब्रिटिश भारत में, है ना, या आज के भारत में जिसको हम कहते हैं, वो व्यक्ति वो व्यक्ति जो अंग्रेजों की मदद करेगा उसे एक लॉलीपॉप दिया जाएगा, मतलब उसे एक अवार्ड दिया जाएगा। तीन तरह के अवार्ड दिए गए, एक था जीसीआई नाइट ग्रैंड कमांडर, एक था नाइट कमांडर केसीआईई और एक था कंपेनियन का सीआईई। इसी को सीआईआई भी पहले कहा जाता था, है ना, इसी को सीआईआई भी कहा जाता था। मतलब ये ऐसा था कि अंग्रेज भारतीयों से ऐसी उम्मीद लगा के बैठे थे कि बहुत से ऐसे हैं जो हमारी मदद करेंगे, है ना, हम उन्हें अवार्ड दे देंगे और ये बड़े खुश हो जाएंगे कि एक मेडल लगा लिया। बोले क्या हम अंग्रेजों के हितैषी है, हम हमारी प्रजा के ही खिलाफ है, हमारी जनता के ही खिलाफ है, है ना, भारतीयों के ही खिलाफ है, लेकिन हम अंग्रेजों के हितैषी हैं। और अवार्ड कौन देंगे, तो मैडम क्वीन विक्टोरिया देंगे। इंग्लैंड से आ रहा है अवार्ड भाई साहब, ब्रिटेन से आ रहा है, लंदन से आ रहा है अवार्ड, है ना। तो ये चालू किया गया था किसके द्वारा, order of the Indian empire. अब इसमें क्या है, ये भारतीयों को भी मिल सकता था, कोई वाइसराय, कोई गवर्नर जनरल या कोई ऐसा ब्रिटिश व्यक्ति जो भारत में अद्भुत काम कर दे उसे भी मिल सकता था। और सबसे अच्छी चीज क्या थी इस अवार्ड की, वो ऐसा था कि ये नहीं था कि भाई नाइट ग्रैंड कमांडर एक को मिलेगा, हो सकता है पचास लोगों को दे दे, है ना। ऐसा नहीं था कि अवार्ड एक को ही मिलेगा, कितनों को ही अवार्ड मिल जाएगा, लेकिन जिनको ये अवार्ड मिलेगा वो क्या हुए, अंग्रेजों के दोस्त कहलाएंगे, है ना। वो क्या कहलाएंगे, अंग्रेजों के दोस्त कहलाएंगे। तो ये order of the Indian Empire award चालू किए गए थे, है ना। अब ये मैंने आपको क्यों पूरा के पूरा बताया कि अभी तो कंपेनियन ही बने हैं, अभी यहां तक जाएंगे ये, है ना, अभी यहां तक जाएंगे ये। क्यों जाएंगे? क्योंकि काम ही ऐसे करेंगे कि अंग्रेज खुशी रहेंगे इनसे कि वाह यार ये सही लोग हैं, इनका देश और राज हम कर रहे हैं इन पर। अब यहां तक कहानी हमने समझ ली। अब इसके आगे की कहानी समझते हैं। आगे की कहानी है तुकोजी राव सेकंड के टाइम के कार्य। अब थोड़ा सा ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा, ठीक है। तुकोजी राव होलकर के समय के कार्य। अब देखिए क्या हुआ था, क्या हुआ था, एक कहानी है, एक कहानी है, थोड़ा सुनो तो थोड़ा आपको दिमाग चलेगा आपका। आपने पीआर एजेंसी का नाम सुना है? किसी व्यक्ति की इमेज चमकानी हो तो कुछ उसे ऐसा प्रदर्शित कर दो कि यह जानवरों से बेइंतहाशा प्यार करता है। हो सकता है उस पर जानवर के मारने का कोई केस चल रहा हो पहले का, लेकिन ऐसा रिफ्लेक्ट कर दिया जाता है मीडिया में, सोशल मीडिया पर इस तरीके से दिखाया जाता है कि जानवरों से बहुत प्रेम करता है, गरीबों से बहुत प्रेम करता है, है ना, लोगों से बहुत प्रेम करता है, है ना। अब ऐसा क्यों किया जाता है? क्योंकि कुछ गलती हो गई है और उसकी भरपाई करनी, आपकी इमेज डाउन हो गई है, और इमेज को जब सुधारना है तो कुछ तो करना पड़ेगा दोस्त, इमेज को सुधारना है तो कुछ तो करना पड़ेगा, ठीक है। बस ऐसा ही कुछ यहाँ है, है ना। देखिए, एक ऐसा व्यक्ति जिसने अंग्रेजों का साथ दिया, जिसने भारतीयों का साथ नहीं दिया, और हजारों जुल्म ढाएगा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में होलकर स्टेट में अंग्रेजों के द्वारा, और राजा आंख बंद करके देखता रहा, राजा आंख बंद करके देखता रहा, है ना। अब जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हो गई है तो अठारह सौ पैंसठ में कृषि सुधार जो है वो चालू हो रहे हैं। क्या चालू हो रहे हैं? एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म चालू हो रहे हैं। और इसमें सबसे पहले क्या करवाया जाता है, तो करवाया जाता है कि भाई होलकर राज्य की जो कृषि भूमि है इसका माप करवाया जाएगा कि भाई कितनी जमीन किसके पास में है, कितना मतलब प्रोडक्शन वो करते हैं, कितना उत्पादन करते हैं। करना क्या चाह रहे हैं? खजाना खुद का खाली भरना चाह रहे हैं। दिखाएंगे क्या कि भैया हम एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म लेके आ गए, हमें भी लिखना है, हमारी मजबूरी है कि काम तो किया उन्होंने, लेकिन अगर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में इन्होंने साथ दिया होता भारतीयों का, तब शायद लिखने में और मजा आता, तब शायद समझने में और मजा आता। बट जो भी है हमें पढ़ना है। पहली चीज होलकर स्टेट में, अब क्वेश्चन कैसे आएंगे, पहला होलकर शासक बताइए जिसके द्वारा भूमि मापन चालू किया गया था, तो कौन है? तुकोजी राव सेकंड।
पहला ऐसा होलकर राजा जिसके द्वारा तक्कावी लोन जो है उसे देने जाने की शुरुआत करी गई। अब तक्कावी लोन क्या होता था, तो जैसे आज किसानों को लोन दिया जाता है कृषि क्रेडिट कार्ड के थ्रू या अलग अलग माध्यम से, वैसे ही किसानों को तक्कावी लोन देने की शुरुआत करी गई, ऋण देने की शुरुआत करी गई ताकि किसान प्रोडक्शन ज्यादा कर पाए। तीसरा, तुकोजी राव सेकंड ने क्या किया, पंचायत सिस्टम पर जो है बहुत ज्यादा ध्यान दिया। अब पंचायत सिस्टम पर ध्यान दिया मतलब क्या कि भाई भारत में या होलकर स्टेट में पंच प्रणाली जो है वो अच्छे से डेवलप हो जाए ताकि लोगों की समस्या जो है कुछ हद तक वहीं की वहीं पर सॉल्व हो जाए। तो ये स्टार्टिंग के दो जो है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसको मैं आगे कनेक्ट करूंगा, जब मैं आपको नगर पालिका का बताऊंगा तभी मैं पंचायत व्यवस्था का भी आपको बता दूंगा कि कितना आ, किस ईयर ये चालू हुआ है एंड सो ऑन। अब नेक्स्ट, इसके बाद में देखिए, अब नेक्स्ट इन्होंने क्या किया, तो नेक्स्ट इनके द्वारा कुछ और काम करे गए। जैसे एक हमने देखा किसानों के लिए किया गया, एक इन्होंने अच्छा कार्य किया, वो क्या किया, तो इन्होंने जेंडर इक्वालिटी पर विशेष ध्यान दिया। किस पर विशेष ध्यान दिया, लैंगिक समानता को बहुत ज्यादा प्रोत्साहन दिया कि भाई पुरुष महिला दोनों एक समान है, इनमें आप ऊपर नीचे भेदभाव वाली स्थिति नहीं रखेंगे। फिर कुछ न्यायिक प्रणाली में सुधार किए, जो सजा के प्रावधान थे उनको कम किया। फिर आती है कुछ इंपॉर्टेंट चीजें जो आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखनी है। जैसे अठारह सौ सड़सठ में, 1867 में स्टेट मिल, मध्य प्रदेश में एक कपड़ा मिल की स्थापना जो है वो चालू करी गई। मध्य प्रदेश का मतलब होलकर राज्य में कपड़ा मिल की स्थापना जो है वो करी गई है। अब ये होलकर मिल का खर्चा कितना आया था, पंद्रह लाख रुपए अठारह सौ सड़सठ में आया था। कितना, पंद्रह लाख रुपए का खर्चा लगा, लेकिन ये खर्चा किसने उठाया, ये उठाया तुकोजी राव सेकंड ने। क्यों उठाया, क्योंकि अभी तक कपड़ा बाहर से आ रहा था, लोगों को बहुत महंगा पड़ता था, इसी वजह से इन्होंने किया। और इन्होंने एक डिमांड भी करी भारतीयों से या होलकर राज्य के लोगों से कि मोटा कपड़ा पहने तो ये आपको सभी तरीके से मदद करेगा। और यहाँ पर मोटे कपड़े की ही एक कारखाना लगा जिसे क्या कहा जाता है, स्टेट मिल कहा जाता है। तो ये आपकी एग्जाम में इंपॉर्टेंट होगा, आपसे पूछा जा सकता है कि भैया स्टेट मिल की स्थापना किसने करी या कब करी गई, तो अठारह सौ सड़सठ में करी गई। अब खजाना चूंकि खाली था, जब खजाना खाली था तो अब इन्हें कुछ तो करना था खजाना भरने के लिए, तो इन्हें लोगों ने एडवाइस किया, इन्होंने भी चीज़ को समझा कि किस तरीके से मैं अपना खजाना भर सकता हूँ। तो इन्होंने दो चीज़ें करी, करी, बहुत बढ़िया काम करे। पहला कार्य जो इनके द्वारा किया गया वो कार्य ये किया गया कि जितना खजाना था इन्होंने उसको भी खाली कर दिया। खाली कर दिया इन सेंस कि इन्होंने उसका निवेश कर दिया, उसको इन्वेस्ट कर दिया पैसे को। अब वो इन्वेस्टमेंट जो किया है उससे रिटर्न आपको कुछ मिलेगा, है ना, उससे आपको ब्याज मिलेगा, और वो ब्याज के माध्यम से ये बहुत सारे सोशल वर्क, सामाजिक कार्य करेंगे जो बढ़िया कार्य थे जिसने जनता को बहुत मदद पहुंचाई। तीसरा कार्य जो इनके द्वारा किया गया वो क्या किया गया, इनके द्वारा अंग्रेजों को लोन दिया गया। कितने का लोन, देखो अठारह सौ सड़सठ में लोन दे रहे हैं एक करोड़ रुपए का।
अंग्रेजों को एक करोड़ रुपए का लोन दिया गया कि भाई आप होलकर स्टेट में, होलकर राज्य में रेलवे लाइन बिछा दो। क्या बिछा दो? Railway line. अब रेलवे लाइन से क्या होगा, अब यहां पर देखना, एक कुशल कुशल व्यापारी की निशानी जो है वो तुकोजी राव सेकंड में आपको देखने को मिलेंगी, कुशल व्यापारी की, है ना। आपने देखा एक तरफ मिल की स्थापना कर दी है, है ना, किसानों की बात कर रहे हैं, और अब क्या कर रहे हैं, एक करोड़ रुपए का इन्होंने जो है आ, मतलब ब्याज पे पैसा दिया, वो भी अंग्रेजों को दिया है। क्यों दिया है? ताकि रेलवे लाइन आ जाए। अब इस रेलवे लाइन से क्या फायदा होगा, तो आप समझ सकते हैं आज की तारीख में भी अगर आपके घर के पास में रेलवे स्टेशन हो या रेलवे लाइन नहीं हो तो आपको समझ में आएगा कि यार रेलवे स्टेशन होता तो बात कुछ और होती। जैसे फॉर एग्जांपल हम इंदौर वाले लोगों की बात करें तो हमें ऐसा लगता है यार इंदौर से रेलवे लाइन और ज़्यादा होनी चाहिए, ट्रेनें बहुत कम है। लेकिन आप जाइए इटारसी में देख लीजिए, भोपाल में देख लीजिए, खंडवा में देख लीजिए, वहाँ ट्रेनों की संख्या ज़्यादा है। इंदौर ज़्यादा डेवलप्ड है, इंदौर में ज़्यादा इंडस्ट्रीज है, सब कुछ है, लेकिन हमारे पास उतनी ट्रेन्स नहीं है जितनी ट्रेन्स होनी चाहिए। इसी वजह से फिर हम दूसरी चीज़ों की तरफ जाते हैं कि बस की तरफ, टैक्सी की तरफ, प्लेन की तरफ, इन सब की तरफ जाते हैं। तो रेलवे उस टाइम पर सोचिए, जब हम आज सोच पा रहे हैं 2023 में, तो उस टाइम पर कितना ज़्यादा इस इंपॉर्टेंस रखता होगा। अब इससे क्या हुआ, जब रेलवे लाइन आएगी तो क्या व्यापारी लोग आना चाहेंगे? व्यापारी लोग आना चाहेंगे कि भाई हम भी हो, जो होलकर स्टेट में रहना चालू कर देते हैं तो यार रेलवे लाइन है, इससे सामान के ट्रांसपोर्टेशन में आसानी हो जाएगी, हमारे आने जाने में आसानी हो जाएगी, तमाम चीज़ें जो है वो देखी जा सकती है। तो इनके द्वारा ये रेलवे लाइन के लिए पैसा दिया गया एक करोड़। और देखिए दिमाग कितना सही लगाया, ये एक करोड़ रुपए दिया है और इसका ब्याज कितना आ रहा था, साढ़े चार लाख रुपए प्रति वर्ष। कितना? साढ़े चार लाख रुपए प्रति वर्ष का ब्याज अंग्रेज इन्हें दे रहे थे, जो इन्होंने लोन लिया हुआ था उस पर। अब देखिए पंद्रह लाख में तो इन्होंने एक स्टेट में लगा दिए, साढ़े चार लाख मतलब कितना, तीन साल में तो एक स्टेट में, एक राज्य में और लगा सकते हैं। तो ये कुछ जबरदस्त कार्य जो है तुकोजी राव सेकंड के द्वारा करे गए हैं। और यही क्वेश्चन पूछ लिया जा सकता है कि बताइए वो कौन सा होलकर शासक था या वो कौन सा शासक था जिसने रेलवे लाइन बिछाने के लिए अंग्रेजों को एक करोड़ रुपए का ऋण दिया था। सिंधिया थे, होलकर थे, भोपाल के नवाब थे या बुंदेल बुंदेली शासक थे, कौन थे? तो आपको याद रखना होलकर शासक थे। और होलकर में भी कौन थे? तुकोजी राव सेकंड थे। अब इन्होंने अठारह सौ सड़सठ में ही क्या किया है, एक गर्ल्स स्कूल की शुरुआत करी है। यहां पर होलकर राज्य को मानना पड़ेगा। टाइम पीरियड देखिए 1867, अठारह सौ सत्तावन में तो क्रांति हुई थी, अठारह सौ सड़सठ में मतलब 10 साल बाद ही, 10 साल बाद ही शिक्षा को लेकर ये बहुत ज़्यादा एक्टिव थे। ये बड़ी इंपॉर्टेंट, बहुत अच्छी चीज़ है। जैसे आप देखोगे दिल्ली कॉलेज यहाँ आपको देखने को मिलेगा, है ना। फिर आप देखोगे महिलाओं के लिए स्कूल खोला जा रहा है, अहिल्या आश्रम आगे चलकर खुलेंगे, है ना। तो ये कुछ ज़बरदस्त चीज़ें हैं जो करी गई है। रेसिडेंशियल स्कूल जो है वो यहाँ पर खुलेगा, है ना। तो ये कुछ ज़बरदस्त, मतलब शिक्षा को लेकर बहुत ज़्यादा प्रोएक्टिव holkar dynasty आपको देखने को मिलेगी, जो किसी भी और डायनेस्टी में इतना शिक्षा को लेकर इतनी जल्दी आपको काम देखने को मिलेगा मिलेगा सिंधिया में भी मिलेगा, भोपाल स्टेट में भी मिलेगा, लेकिन इस लेवल का जो काम यहाँ देखने को मिला शायद उस लेवल का काम हमें देखने को नहीं मिले। अब देखिए ये दोनों चीजों में अंतर समझ लेना। रेलवे के लिए एक करोड़ रुपए का ऋण दिया कि अंग्रेज रेलवे लाइन बिछा दे, और रेलवे लाइन जो है बिछवाई इन्होंने कब से कब तक, 1869 से लेकर 1876 के बीच में कौन कौन सी, तो ये तीन। और यहां से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा जा चुका है, तो ध्यान रखना इसका। इंदौर खंडवा रेलवे लाइन, इसी को होलकर स्टेट रेलवे लाइन भी कहा जाता था, है ना। इंदौर खंडवा रेलवे लाइन, इंदौर रतलाम अजमेर, अजमेर कहाँ आ गया, राजस्थान में आ गया, और इंदौर देवास उज्जैन, जिसमें इंदौर खंडवा वाली मेजर मेजर इंपॉर्टेंट है, वेरी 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 इंपॉर्टेंट है, यही प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो इसका विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा, क्या क्या सुधार करे गए हैं या क्या क्या चीजें हैं। राज्य मिल आ गई है, लोन आ गया है, स्कूल आ गया है और तीन रेलवे लाइन की स्थापना कर दी है। यहां तक की बात सबको क्लियर हो गई क्या? एक बार मुझे यस करके बता दो, और जिसने लाइक बटन नहीं दबाया दबा दो। फिर कहानी को आगे बढ़ाते हैं। अब अभी खत्म नहीं हुआ तुकोजी राव, है ना, टेंशन मत लेना। अब इनके आर्थिक सुधार आ रहे हैं, है ना, अब इनके आर्थिक सुधार आ रहे हैं। क्लियर है? ठीक है, चलिए अब ये इकोनॉमिक रिफॉर्म बताऊंगा, लेकिन इकोनॉमिक रिफॉर्म के पहले आपको एक चीज और देखनी है। एक व्यक्ति का नाम है, ये और देख लो, ये मैं लिख नहीं पाया था, मतलब स्लाइड में नहीं है, ये नाम लिख लो, टी माधव राव, टी माधव राव, ये नाम लिख लीजिए। टाइम पीरियड लिख लीजिए 1873 से लेकर 1875 तक, 1873 से लेकर 1875 तक। ये कौन व्यक्ति है? तो ये है दीवान। अभी बताया था दीवान के बारे में कि दीवान का काम क्या रहता है कि भाई प्रशासनिक सुधार करना जिससे कि आर्थिक सुधार आ जाए, उसके लिए होते हैं दीवान। अब उसमें एक नाम है टी माधव राव। अब सोचो कितना बड़ा नाम होगा कि स्लाइड में जगह नहीं मिली तो अलग से बता रहा हूं मैं आपको, है ना, अलग से बता रहा हूं इनके बारे में। ये एक रिटायर्ड अधिकारी है जो अंग्रेजों के अंतर्गत काम कर चुके हैं और अंग्रेजों की बोली बहुत अच्छे से समझते हैं, है ना। रिटायर्ड उस टाइम के आईसीएस ऑफिसर जो है वो कहे जाते थे, है ना। उस टाइम के एक रिटायर्ड ऑफिसर है जिनको बहुत अच्छे से एडमिनिस्ट्रेशन करते आता है या बहुत अच्छे से सुधार वाली नीतियां लेके आते, मतलब इनको पता है किस तरीके से लानी चाहिए। इतना ज़्यादा इनका डेवलपमेंट है या इतना ज़्यादा बड़ा नाम है टी माधव राव का कि अलग अलग रियासतें जो है ना, इनको दो तीन साल से ज़्यादा कहीं काम नहीं करने देती थी। जैसे मान लीजिए होलकर में काम कर रहे हैं तो पहले ही हो जाता था कि भैया इसके बाद ये हमारे आएंगे, इसके बाद ये हमारे आएंगे, इसके बाद ये हमारे आएंगे, ताकि डेवलपमेंट वर्क सही तरीके से हो सके। तो केवल दो साल जो है ये काम कर पाए, है ना, फिर बड़ौदा भेज दिए गए थे। तो टी माधव राव, अब टी माधव राव के बारे में इंपॉर्टेंट क्या है, तो इन्होंने बहुत सारे सुधार जो है, बहुत सारे इकोनॉमिक रिफॉर्म्स जो है वो लेके आए। जैसे आप यहाँ पर ये जितने भी चीजें देख रहे हो ना कि भाई ये पोस्ट एंड टेलीग्राफ विभाग है, स्टाम्प विभाग है, जंगल अकाउंट, सया डिपार्टमेंट, ये सब इनकी ही देन थी कि भैया इन्होंने कहा कि ये सब चीज हम करेंगे तभी हमें रेवेन्यू जनरेट होगा, और जब हमें राजस्व होगा हमारे पास में तभी प्रशासन अच्छे से किया जा सकता है। तो उसका श्रेय जाता है टी माधव राव को। तो क्वेश्चन कैसा आ जाएगा कि टी माधव राव जिन्होंने प्रशासन को लेकर या जिन्होंने आर्थिक सुधार के लिए बहुत काम किया, ये किस होलकर राजा के टाइम पर थे? तो आपको ध्यान क्या रखना है, ये किसके टाइम पर थे? तुकोजी राव सेकंड के टाइम पर थे। क्लियर है क्या बात, ये बता दो एक बार। क्लियर है? ठीक है, चलिए अब इसी इन्हीं का एक और काम लिख लेना। इन्हीं ने सजेस्ट किया था, इन्हीं ने सजेस्ट किया था मंदसौर का, मंदसौर आर्मी को रद्द कर दिया जाए। अब ध्यान से समझने की कोशिश करना मैं क्या कह रहा हूं। आप लोगों को याद होगा भानपुरा नाम की एक जगह हुआ करती थी जो यशवंतराव होलकर का गढ़ हुआ करता था, और वहां पर वो तोप की एक फैक्ट्री लगा रहे थे अंग्रेजों से लड़ने के लिए, ठीक है। और वहीं पर कैपिटल राजधानी हुआ करती थी, मंदसौर ही राजधानी हुआ करती थी यशवंतराव होलकर के टाइम पर। फिर उसके बाद राजधानी तो इंदौर आ गई, लेकिन मैसूर में मंदसौर में एक सैन्य छावनी जो है वो यशवंतराव होलकर की या holkar dynasty की बनी हुई थी। अब holkar dynasty की ये जो छावनी बनी हुई है, यहाँ पर हजारों की तादाद में सैनिक हैं, लेकिन होलकर इंदौर की अगर हम बात करें तो यहाँ पर तो अंग्रेज बैठे हुए हैं, इनका खर्चा भी दो और मंदसौर वाले खर्चा भी दो। अब मंदसौर वाली सेना क्या काम की, जब अंग्रेजों को हमने इसी काम पर रख रखा है कि हमें किसी ने आंख उठा के भी देखा तो तुम्हें काम करना पड़ेगा, है ना, तुम उनको रोकोगे। तो ये मंदसौर की सेना को पैसा जबरन ही दे रहे हैं ना। तो ये कौन कहते हैं, ये टी माधवराव कहते हैं कि भैया मंदसौर में सेना रख क्यों रहे हैं, हमें क्या डर किसी और से, और अगर डर है भी तो ये काम अंग्रेजों को करने दो, ये हमारा काम थोड़ी है, अंग्रेज संभालेंगे ये सारी चीजें। तो मंदसौर की जो सेना थी या मंदसौर में जो सैन्य छावनी थी, इसे बंद करने का श्रेय भी टी माधवराव को जाता है। और किसने करवाया है, तो तुकोजी राव सेकंड को ने करवाया है। पॉइंट क्लियर है, समझ में आ गई बात क्या कहा मैंने? क्लियर है, समझ में आ गई क्या? फटाफट कमेंट करो तो आगे बढ़े। ठीक है, चलिए अब देखिए अठारह सौ छियासी, eighteen eighty six, eighteen eighty six में क्या होता है, यहां पर देखो अठारह सौ पिचासी में कांग्रेस की स्थापना हो गई, डफरिन के द्वारा कांग्रेस की स्थापना हुई, और अठारह सौ छियासी में ही पहली बार बजट एक करोड़ रुपए का बजट पेश किया जाता है। और holkar vansh में एक करोड़ का बजट पेश करने वाले दो व्यक्ति हैं, मलप्पा और एक नाम है बलवंत राव आनंद राव शिंदे। ठीक है, तो इनके द्वारा एक करोड़ रुपए का बजट। अब आप समझ रहे हो कितनी वैल्यू बढ़ चुकी है, कितना पैसा इनके पास में आ गया है कि एक करोड़ का बजट बना रहे हैं होलकर राज्य के लिए, वो भी एक साल के लिए। फिर रेवेन्यू कलेक्शन के लिए, राजस्व एकत्रित करने के लिए एक विभाग बनाया गया जिसे क्या कहा गया, सायर विभाग कहा गया, है ना। सायर इंपॉर्टेंट है।
शायर विभाग किस डायनेस्टी में था? सिंधिया डायनेस्टी, holkar dynasty, नवाबा भोपाल या गोंडवाना डायनेस्टी? holkar dynasty. शायर विभाग का संबंध किससे है? शेरो शायरी से है, है ना, हिंदी भाषा से है, राजस्व एकत्रित करने से है या सैन्य अभियान से है? राजस्व एकत्रित करने से है, ठीक है। फिर जंगल अकाउंट डिपार्टमेंट, है ना, जंगल लेखा विभाग। सर जंगल लेखा विभाग क्या है? देखिए अभी तक जंगल पर ध्यान नहीं दिया गया है, अभी तक जंगलों पर ध्यान नहीं दिया गया है, लेकिन जंगलों में भी बहुत सारी चीजें हैं, है ना। जंगलों में आपको लकड़ियों से लेकर जड़ी बूटियों से लेकर बहुत सारी चीजें मिलती हैं, तो अगर इस पर ध्यान दिया जाए तो यहाँ से भी पैसा मिल सकता है। किसने सुझाया? टी माधव राव ने, है ना। तो बोले जंगल अकाउंट डिपार्टमेंट बनाओ, हमें जंगल की हर इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। होलकर राज में जितने भी जंगल है वहाँ कितने पेड़ हैं, किस चीज़ के पेड़ हैं, है ना, क्या वहाँ पर औषधि मिलती है, कौन सी कहाँ पर मिल रही है, तो उन सब के लिए एक विभाग बनाया गया। फिर एक विभाग बनाया गया department of post and telegraph, है ना। अब अगर आपने अठारह सत्तावन की क्रांति अच्छे से पढ़ी होगी तो अंग्रेजों से युद्ध हारने का एक सबसे बड़ा कारण था ये, अंग्रेजों से युद्ध हारने का डाक और तार विभाग एक सबसे बड़ा कारण था। कैसे कारण था सर? अठारह सत्तावन की क्रांति में हमारे पास सूचना का आदान प्रदान करने का माध्यम क्या था? कमल और रोटी। मतलब हम इनडायरेक्टली जो है, लोग जब तक एक दूसरे को देख नहीं लेंगे तब तक हम सूचना का आदान प्रदान नहीं कर सकते। और अंग्रेजों के पास तार की सुविधा थी, अंग्रेजों के पास डाक की सुविधा थी, और इसने बहुत मदद करी अंग्रेजों को क्या करने में, इंफॉर्मेशन एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने में। इसीलिए वो इस अठारह सत्तावन की क्रांति को दबा पाए थे। अब अब जाकर क्या कर रहे हैं, अब holkar vansh ने क्या किया है, एक विभाग चालू किया जिसका नाम है डाक विभाग और तार विभाग। क्यों चालू किया? ताकि भाई अब जो है हम भी सूचनाओं को, सूचना को अच्छे से प्रसारित कर पाए। अब देखिए जितनी भी आप चीजें देख रहे हो, चाहे हम बात करें कि भाई आ, किसानों को लोन दिया गया या स्कूल खोले गए या मिल खोली गई, है ना, या फिर आ, ये टेलीग्राफ, पोस्ट एंड टेलीग्राफ चालू किया गया, रेलवे लाइन बिछाई गई, क्या ये आकर्षित करेगी बाहर के व्यापारियों को? तो जी हाँ, बिल्कुल आकर्षित करेगी। जो व्यापारी किसी दूसरे उसमें बैठे हुए हैं, किसी दूसरे राज्य में बैठे हुए हैं कि यार यहाँ चलते हैं, ये अच्छी जगह है रहने के लिए या डेवलप होने के लिए। आप देख रहे हो ना, जो देश बढ़ता रहता है उसी देश में पैसा लगाया जाता है, जो एफडीआई और ये सारी चीजें हम देखते हैं, बस वैसा ही है। उस टाइम होलकर स्टेट बढ़ रहा है, उसकी इकोनॉमी बढ़ रही है, तो सीधी सी बात है इनको और ज्यादा लोग आ रहे हैं, और जितने ज्यादा कर्मठ काम करने वाले लोग आएंगे उतना ही इनका डेवलपमेंट होगा। बस सीधी सी बात है, हेल्प मिल गई। फिर चौथा लेके आए क्या, डाक टिकट विभाग, डिपार्टमेंट ऑफ पोस्टेज स्टाम्प। अब आप कहोगे सर ये पोस्टेज स्टाम्प से इनको क्या फायदा हो रहा होगा? तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने कहा कोर्ट फी लगेगी। अब इन्होंने क्या किया, कोर्ट फी लगेगी। अब कोई भी काम है आपका, है ना, कोई भी कुछ पंजीकरण करवाना है, कुछ लिखवाना है या कुछ भी करना है तो उस पर एक डाक टिकट जो रहेगा और वो डाक टिकट का एक मूल्य रहेगा। तो इससे क्या हो गई, इनकम, एक्स्ट्रा इनकम जनरेट होने लग गई। इसी से बताया जाता है एक लाख रुपए सालाना इनकम जनरेट होने लग गई थी सिर्फ ये पोस्टेज स्टाम्प की बदौलत ही। तो ये भी किसने करवाया, टी माधवराव ने करवाया। तो समझ में आए, आर्थिक सुधार सारे के सारे माधवराव की देन है और उसमें सायर विभाग, जंगल लेखा विभाग, पोस्ट एंड टेलीग्राफ विभाग और डाक टिकट विभाग चालू करे गए थे। समझ में आया। तुकोजी राव होलकर सेकंड बहुत इंपॉर्टेंट है, फिर से बता रहा हूं, विशेष तौर ध्यान देना। चलिए नेक्स्ट, अब इसके बाद में अब कौन आते हैं, तो अब आ रहे हैं शिवाजी राव होलकर, है ना। अब कौन आ रहे हैं, अगले शासक कौन बने हैं, तो शिवाजी राव होलकर जो है वो अगले शासक बने हैं। अब शिवाजी राव होलकर के बारे में बात करें तो इनका टाइम पीरियड क्या है, 1886 से लेकर 1903 है, है ना। 1885 में कांग्रेस का गठन हुआ और 1886 में ये भाई साहब आ गए, ठीक है। अब इनका जन्म कब हुआ था, 11 नवंबर अठारह सौ उनसठ को जन्म हुआ है, डेथ हो गई है 1908 में। और इन्होंने दीवान किसको बनाया है, तो देखो वहां टी माधव राव थे, अब कौन आ गए हैं, आर रघुनाथ राव आ गए हैं, ठीक है। तीसरे दीवान इंपॉर्टेंट है, इसीलिए कहा था पहले ही कि दीवान लिख के रख लेना। अब शिवाजी राव होलकर की अगर मैं बात करूं तो ये 1886 में राजा बने हैं, शासक बने हैं। 1887 में ही कहां जा रहे हैं, इंग्लैंड जा रहे हैं। क्यों जा रहे हैं, सेलिब्रेशन अटेंड करने, मतलब फंक्शन अटेंड करने। किसका फंक्शन है, क्वीन विक्टोरिया का। किसका फंक्शन है, 50वीं वर्षगांठ है। किस चीज की, कि भैया इनको शासन करते करते 50 साल हो गए, हटने का नाम ही नहीं ले रही है, है ना। तो 50 साल हो चुके हैं इनको शासन करते करते, इसीलिए 1887 में इन्होंने एक फंक्शन रखा और दुनिया भर से लोगों को बुलाया, दुनिया भर के लोग जो है वो आए, है ना। और उसमें हमारे शिवाजी राव होलकर भी गए, और शिवाजी राव होलकर गए तो यहां पर जरा नाम पढ़ेंगे क्या आप, knight grand commander of the order of the star of India. ये नाम कुछ देखा देखा लग रहा है क्या, याद आ रहा है क्या, ये नाम याद आ रहा है? अभी बताया था knight grand commander of the order of the star of India, ये तीन अवार्ड बताए थे। वो तीन अवार्ड में से ही एक अवार्ड मैंने कहा था अब इनका धीरे धीरे लेवल बढ़ेगा, धीरे धीरे ये अब ज्यादा करीबी हो जाएंगे किसके, तो क्वीन विक्टोरिया के या ब्रिटिशर्स के, अंग्रेजों के। तो शिवाजी राव होलकर को भैया उन्होंने एक नई नया लॉलीपॉप दिया, बड़ा वाला, इस बार जो है चॉकलेट दी गई, किसकी, नाइट ग्रैंड कमांडर की दी गई है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा विशेष तौर पर ध्यान रखना। क्वेश्चन आ सकता है कि नाइट ग्रैंड कमांडर की उपाधि या केजीसीआई की उपाधि जो है वो किसे दी गई थी, तो शिवाजी राव होलकर को दी गई थी। अब क्या होती है वो आपको सबको समझ में आ गया। फिर एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट इन्फो है इसको आप अच्छे से बादल बादल बनाकर हाईलाइटर का उपयोग करके कर लेना। अभी तक होलकरों की करेंसी चल रही है, है ना, होलकरों की मुद्राएं चल रही हैं। अब मुद्रा को बदल दिया गया और अब अंग्रेज करेंसी चालू हो गई है, है ना, जो अंग्रेजों की करेंसी। और कब हुआ है? 1902 में हुआ है। वेरी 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 इंपॉर्टेंट, मेरे हिसाब से ऐसा क्वेश्चन प्रीलिम्स में पूछा जाएगा, है ना। ऐसा क्वेश्चन बिल्कुल प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है कि भाई उस टाइम पर शासक कौन था जब होलकरों की मुद्रा को बंद करते हुए अंग्रेजों की मुद्रा को शुरू किया गया, है ना। तो याद रखिएगा कौन है, शिवाजी राव होलकर है। दूसरा क्वेश्चन आ सकता है किस वर्ष किया गया, तो 1902 किया गया। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, फिर से कह रहा हूं, इसको लिख लेना अच्छे से, इंपॉर्टेंट रहेगा। चलिए अब इसके आगे नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं कंस्ट्रक्शन वर्क शिवाजी राव होलकर के, है ना। मैंने क्या कहा, तुकोजी राव सेकंड से जो निर्माण कार्य चालू होंगे तो खत्म ही नहीं होंगे। ये ये तो शिवाजी तो बिल्डर थे भाई, मतलब देखो आप क्या क्या बनाया है, है ना। इनके द्वारा क्या क्या चीजें बनाई गई, तो शिव विलास पैलेस, शिव विलास महल जो है इनके द्वारा बनाया गया, सुख विलास महल इनके द्वारा बनाया गया, दरियाव महल बनाया गया, लाल बाग पैलेस इनके द्वारा बनवाया गया, जन सेवार्थ गरीब खाना इनके द्वारा बनवाया गया, होलकर कॉलेज बनवाया गया, तुकोजी राव हॉस्पिटल बनवाया गया, संस्कृत कॉलेज और महिला कॉलेज। इतनी सारी चीजों का निर्माण किसने कर दिया, निर्माण कर दिया शिवाजी राव होलकर ने। अब इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, तो इंपॉर्टेंट आपको ये लाल बाग पैलेस देखने को मिलेगा। क्या देखने को मिलेगा? लाल बाग पैलेस जो है ये आपको बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट देखने को मिलेगा। अब ये लाल बाग पैलेस की पूरी कहानी जो है ये मैं आपको बताऊंगा थोड़ी देर बाद, जब मैं इंपॉर्टेंट फैक्ट्स लिखवाऊंगा तो उसमें आपको दिखा दूंगा। अब रही बात इन तीनों की, तो इन तीनों में आपको ये याद रखना है कि ये किसने बनवाए थे, शिव सुख दरिया, शिव विलास, सुख विलास और दरिया, ये किसने बनवाए हैं, ये शिवाजी राव होलकर ने बनवाए हैं, ठीक है। Very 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 important. Year पूछेंगे क्या, देखो बेटा इतनी सारी चीजें हैं ईयर की, अगर एक एक चीज का मैं लिख भी दूं यहाँ पर ईयर तो तुमसे याद हो पाएगा क्या? नहीं हो पाएगा। इससे अच्छा है हम वो वो चीजों को याद करें जहां पर आने की गुंजाइश है, जैसे राजवाड़ा, छतरी बाग, लाल बाग, इनको याद करेंगे तो अपने को काम रहेगा। जैसे टाउन हॉल है ना, इनको याद करेंगे तो काम रहेगा। इनके पहले से याद भी नहीं होने कि कब बने थे, इससे अच्छा सिर्फ ये याद रखो कि किसने निर्माण किया है। बाकी करना हो तो गूगल कर लेना, पर मैं गारंटी देता हूं कि नहीं पूछेंगे एग्जाम में इनका ईयर। पूछेंगे तो यहां पर पूछेंगे लाल बाग पैलेस का, होलकर कॉलेज का या एम वाई हॉस्पिटल का, इनके क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। अब देखिए ये यहां पर एक नाम समझ में आ रहा है, जन सेवार्थ गरीब खाना। तो हुआ क्या था, जन सेवार्थ गरीब खाने की कहानी थोड़ा सा समझ लो। यहां पर पड़ा था सूखा, यहां पर इंदौर होलकर स्टेट में एक बहुत लंबा चौड़ा सूखा पड़ा था, एक वर्ष में बहुत त्राहिमाम त्राहिमाम मच गया था। तो कोई भी व्यक्ति भूखा ना सोए इसके लिए क्या किया गया था, एक जन सेवार्थ गरीब खाना खोला गया था कि व्यक्ति के पास रहने की जगह, खाने पीने की व्यवस्था होनी ही होनी चाहिए। थैंक्स टू किसको, तुकोजी राव सेकंड को, कि शिवाजी राव होलकर के लिए बहुत पैसा छोड़ गए थे। वो कैसे छोड़ गए थे, टी माधव राव की बदौलत और उनके व्यापार दिमाग की बदौलत क्या हुआ था, अच्छा खासा खजाना भरा हुआ था, तो इसीलिए जन सेवार्थ गरीब खाना खोला गया था।
फिर इंपॉर्टेंट क्या आता है, तो एक तो ये लाल बाग पैलेस, एक ये जनसेवार्थ गरीब खाना, और तीसरा very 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 important Holkar college, है ना। होलकर कॉलेज की स्थापना किस होलकर वंश के राजा के द्वारा करी गई? शिवाजी राव होलकर के द्वारा करी गई, ठीक है। फिर Tukoji Rao hospital not very important, Sanskrit college not very important, महिला कॉलेज नॉट वेरी इंपॉर्टेंट, पर ये तीन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और ये तीनों के नाम आपको पता होना चाहिए। क्लियर है बात, समझ में आ गई? स्क्रीनशॉट ले लेना चाहो तो। ये सारी चीजें आपको कंठस्थ होनी चाहिए। मैं कोशिश करूंगा, है ना, मैं कोशिश करूंगा कि मैं इसी वीक में holkar vansh का एक एमसीक्यू सेशन लेके आऊंगा, जिसमें जो पढ़ाया है उसी से पूछूंगा, लेकिन खोद खोद के पूछूंगा, आपने कितना पढ़ा हुआ है समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए पहले ही कह रहा हूं अच्छे से इसको कंप्लीट कर लेना। चलिए नेक्स्ट, अब इसके बाद बात करें तो तुकोजी राव होलकर थर्ड, अगले राजा कौन बने हैं? तुकोजी राव होलकर थर्ड जो है वो अगले राजा बनते हैं। अब तुकोजी राव होलकर थर्ड में क्या हो रहा है, जैसे हमने शिवाजी राव होलकर के बारे में बात करी थी, तुकोजी राव होलकर कहाँ जा रहे हैं? तो ये भी लंदन जा रहे हैं। ये भी कहाँ जा रहे हैं? लंदन जा रहे हैं। क्यों जा रहे हैं लंदन? तो ये लंदन जा रहे हैं राज्याभिषेक एक भैया का, जिसका नाम है जॉर्ज पंचम। जिसका क्या नाम है? जॉर्ज पंचम। मतलब क्वीन विक्टोरिया अब थम गई, अब अगले राजा कौन बनेंगे ब्रिटेन के? तो वो बनेंगे जॉर्ज पंचम, ठीक है। और ये जॉर्ज पंचम के राज्याभिषेक में ही कौन जा रहे हैं? तुकोजी राव होलकर थर्ड जा रहे हैं। अब ये गए होंगे तो इनको भी उपाधियां उपाधियां दी गई होंगी, पर इनका इंपॉर्टेंट क्या है वो देखो। इन्होंने किस चीज का निर्माण करवाया? टाउन हॉल का निर्माण करवाया। अब टाउन हॉल क्या है, तो आपने देखा होगा एमजी रोड पर, है ना, एमजी रोड पर हरिकल चौराहे के पास में आपको एडवर्ड हॉल देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलता है? एडवर्ड हॉल देखने को मिलता है, जो कि 1904 में बना था, 1904 में एडवर्ड हॉल बना था। अभी इसके बारे में भी अलग से फैक्चुअल डेटा लिखवाऊंगा आपको मैं, है ना। एडवर्ड हॉल जो है वो इसको नाम दिया गया था। एडवर्ड हॉल से फिर ये आगे चलकर क्या कहलाया? टाउन हॉल कहलाया, या इसी को आप क्या कहते हो? गांधी हॉल भी कहते हैं, है ना। अगर इंदौर में आप रह रहे होंगे तो आप ये नाम से जानते होंगे, गांधी हॉल। अब ये गांधी हॉल क्या है, तो इसमें 2000 लोगों से ज़्यादा की कैपेसिटी है। 2000 लोगों को एक साथ ही एकोमोडेट करके कोई भी फंक्शन करवा सकता है। तो इसीलिए 1904 में क्या बनाया गया था? एडवर्ड हॉल बनाया गया था। लेकिन फिर देश आज़ाद हुआ, 1948 में इसका नाम बदलकर गांधी हॉल कर दिया गया और इसे ही फिर आगे चलकर टाउन हॉल कहा जाने लग गया। फिर इसी के टाइम पीरियड में तुकोजीराव होलकर थर्ड के टाइम पीरियड में ही हाई कोर्ट की बिल्डिंग, हाई कोर्ट की बिल्डिंग भी आप कहाँ देखते हैं, तो एमजी रोड पर ही आप हाई कोर्ट की बिल्डिंग देखते हैं, ठीक है। और वो हाई कोर्ट की बिल्डिंग जो है वो भी किसने बनवाई? तुकोजीराव होलकर के द्वारा बनाई गई।
ठीक है, और क्या, अभी न्यू टाउन हॉल भी बना है, वो भी बताएंगे, सारी चीज़ें बताएंगे। क्लियर है ना यहाँ तक कहानी, क्योंकि मैं कमेंट आपके ज़्यादा देख नहीं पा रहा हूँ। चलिए नेक्स्ट, फिर थर्ड हुकुमचंद मिल। हुकुमचंद मिल ये भी डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है, ये town hall very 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 important है। सेकंड नंबर पर ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्या हुकुमचंद मिल का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया, तो तुकोजी राव होलकर थर्ड। अब देखो कंफ्यूज मत होना, तुकोजी राव होलकर टू भी नहीं मान रहे थे, बहुत सारी चीजें बनवा गए, तुकोजी राव होलकर थ्री भी नहीं मान रहे, ये भी बहुत सारी चीजें बनवा रहे हैं। फिर इसके बाद 1913 में एक अहिल्या आश्रम बनाया गया। क्या बनाया, एक नहीं ये बहुत सारे अहिल्या, पूरे होलकर स्टेट में अहिल्या आश्रम बना दिए गए थे। तो सर ये अहिल्या आश्रम होता क्या है, तो ऐसे लोग है ना, ऐसे लोग जो अनाथ हैं, जिनका कोई नहीं है, है ना, ऐसे लोग जिन जो अनाथ है, जिनका कोई नहीं है, वृद्ध है या डिवोर्सी महिलाएं हैं जिनका कोई नहीं है या उन्हें जाने की कहीं जगह नहीं मिल रही, तो होलकर स्टेट में तुकोजीराव होलकर ने ओपन सबके लिए कर रखा था, जिसकी इच्छा हो यहाँ आओ, कोई पैसा नहीं लगेगा, ना खाने पीने रहने किसी का नहीं, आप तो बस रहिए, सुकून से रहिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये क्वेश्चन अहिल्याबाई का नाम इतना बड़ा है कि आपसे पूछा जा सकता है कि भाई अहिल्या आश्रम जो है वो किसके द्वारा शुरू किया गया था, तुकोजीराव होलकर थर्ड के द्वारा किया गया था। फिर इसी टाइम पर आप देखेंगे 1919 के आसपास की बात है, 1919 के आसपास की बात है कि ट्यूबरक्लोसिस, जिसको हम क्या कहते हैं, क्षय रोग कहते हैं, हिंदी में से कहा जाता है क्षय रोग, ये शायद हिंदी नहीं हो पाई है ना, क्षय रोग, क्षय रोग जो है बहुत ज्यादा, टीबी जिसको आप कहते हो, टीबी बहुत ज्यादा फैल रहा था कहां पर, होलकर स्टेट में। तो इसी के लिए इन्होंने एक सैनिटोरियम बनवाया था। अरे सर सैनिटोरियम क्या होता है ये तो बता दो भाई, एक स्पेशल बीमारी के लिए, कोई बीमारी के लिए कोई स्पेशल जगह बनाई जाए जहां उसका उपचार हो सके, उसी जगह को सैनिटोरियम कहा जाता है। तो होलकर राज्य में तुकोजीराव होलकर थर्ड के द्वारा यह सैनिटोरियम बनवाया गया था, ठीक है। फिर नेक्स्ट नवरत्न मंदिर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। आप सभी को अच्छे से पता होगा इंदौर में एक केंद्रीय संग्रहालय है, सेंट्रल म्यूजियम है। ये जो सेंट्रल म्यूजियम है, पहले जब इसे बनवाया गया था तब ये क्या कहलाता था, नवरत्न मंदिर कहलाता था। और आजादी के बाद यही नवरत्न मंदिर को किसमें ट्रांसफर शिफ्ट कर दिया, या इसी को अब क्या कहा जाता है, सेंट्रल म्यूजियम, केंद्रीय म्यूजियम कहा जाता है। मेरे ख्याल से ये आप में से बहुत लोगों को नहीं पता होगा, पर पीएससी की आदत है हर साल दो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन खोद के पूछती है वो, है ना, चाहे कांच मंदिर का पूछा हो, चाहे स्वतंत्रता सेनानियों की बात करें हम, तो विशेष तौर पर ध्यान रखना नवरत्न मंदिर ही सेंट्रल म्यूजियम है, गंगाधर ही शक्तिमान है। फिर डम एंड डेफ स्कूल, ऐसे लोग जो बोल नहीं पाते हैं, ऐसे लोग जो सुन नहीं पाते हैं, उनके लिए स्कूल चालू किया तुकोजीराव होलकर थर्ड ने। फिर ये इंपॉर्टेंट है नाम, very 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 important, lady Reading, है ना, हिंदी और इंग्लिश दोनों में यही लिखना है। इसकी स्थापना 1922 में करी गई। अब ये लेडी रीडिंग क्या है, लेडी रीडिंग से आप क्या समझे, तो ये महिलाओं के लिए एक ट्रेनिंग सेंटर खोला गया था जिसमें कढ़ाई करना, बुनाई करना, चित्रकला करना या संगीत में कुछ करना या चटाई बनाना, पापड़ बनाना, जितने भी ऐसे चीज़ें हैं जो महिलाएं इनमें से कुछ करना चाहती है तो उनके लिए एक सेंटर खोला गया था, प्रशिक्षण केंद्र खोला गया था जहां पर वो कर सकते हैं, और उसको नाम दिया गया था क्या, लेडी रीडिंग। ठीक है, तो ये हिंदी और इंग्लिश दोनों में ऐसे ही आएगा, क्वेश्चन आ जाएगा लेडी रीडिंग जो है वो किस वंश के राजाओं ने चालू किया था, होलकर वंश, सिंधिया वंश, तो याद रखिए होलकर। किस राजा ने किया था, तो नाम रखेंगे याद, तुकोजी राव होलकर थर्ड ने किया था। किसने किया था, तुकोजी राव होलकर थर्ड ने किया था। फिर कोऑपरेटिव सोसाइटी, सहकारी समितियों की स्थापना जो है वो किसने करी, वो करी तुकोजी राव होलकर ने। और कहाँ करी, तो एक करी इंदौर में और एक करी पेटलावद में। अब पेटलावद कहाँ आता है, तो धार जिले में आता है। पेटलावद कहाँ पर आता है, तो धार जिले में आता है। अगर आप लोगों को याद हो तो पेटलावद में वो जिलेटिन वाला कांड हुआ था आज से कुछ वर्षों पहले, है ना, बहुत से लोगों की जान इसमें चली गई थी, है ना। तो पेटलावद, हाँ, झाबुआ के पास में आपको देखने को मिलेगा क्या, पेटलावद जो है वो देखने को मिलेगा। ठीक है, फिर नेक्स्ट इन्होंने ही क्या किया, तो Nagda Mathura railway line, Nagda Mathura railway line को इन्होंने हरी झंडी दिखाई थी, इसके लिए जमीन दी थी। अब ध्यान रखने वाली बात दोस्तों यहाँ पर यह है कि जहां पर भी, ध्यान से सुनना, जहां पर भी इंदौर का नाम आ रहा है, इंदौर खंडवा, इंदौर देवास उज्जैन, है ना, इंदौर रतलाम, इस तरीके से आ रहा है, वहां पर क्या लगाएंगे, तुकोजीराव होलकर सेकंड लगाएंगे। जब आ रहा है इंदौर नाम ही नहीं आ रहा है, नागदा मथुरा आ रहा है, तब आप जब इंदौर नहीं दिखेगा तो क्या लगाएंगे, थर्ड लगाएंगे। बात समझ में आ रही, इसमें कंफ्यूज मत होना। नागदा मथुरा क्योंकि दोनों ही तुकोजी है, है ना। टू क्या करेंगे, इंदौर से कनेक्ट करेंगे, और थ्री क्या करेंगे, नागदा मथुरा कनेक्ट करेंगे। विशेष तौर पर ध्यान रखना। फिर महेश्वर में बैंक की स्थापना। अब देखो अगर यही क्वेश्चन एग्जाम में पूछ ले कि महेश्वर में बैंक की स्थापना इसमें से किस होलकर राजा के द्वारा या रानी के द्वारा किया गया, बस इतना वो पूछ लेना, आंधी तूफान आ जाएगा। 90% जनता अहिल्याबाई होलकर लगा के आएगी। पर याद रखेंगे बैंक की स्थापना किसने करी, तुकोजी राव होलकर थर्ड के द्वारा करी गई है, है ना, ये ध्यान रखना। महेश्वर में बैंक की स्थापना किसने करी है, तुकोजी राव होलकर थर्ड के द्वारा करी गई है। और 1915 में हिंदी साहित्य सभा की शुरुआत करी गई। अब सर ये हिंदी साहित्य सभा से क्या समझे, तो देखिए होलकर वंश चाहता था कि मराठा भाषा, मराठी भाषा और हिंदी भाषा दोनों का विकास हो, और इन दोनों के विकास के लिए क्या चाहिए कि भाई मराठा होलकर स्टेट जो है कुछ काम जो है वो करे। तो इसी के लिए इन्होंने क्या किया, हिंदी की एक साहित्य सभा इंदौर में रखवाई थी, जिसमें देश से, पूरे देश से लोग आए थे और साहित्य के बारे में, हिंदी साहित्य के बारे में जानकारी दी थी, ताकि होलकर स्टेट की प्रजा को क्या हो, हिंदी का लगाव बढ़े और हिंदी में उनकी कमांड मजबूत हो। ठीक है, तो इसीलिए इसको विशेष तौर पर ध्यान रखना। इतनी बातें क्लियर है क्या, समझ में आ गई क्या सभी को? ये कंस्ट्रक्शन वर्क देखो, ये निर्माण कार्य है, धीरे धीरे इसलिए बता रहा हूं ताकि आपका कुछ छूटे ना, कुछ गलत ना कर दो आप एग्जाम में, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
आधे लोग पीएससी छोड़ देंगे। एक बार याद है कुछ क्वेश्चन आया था, वो याद नहीं आ रहा है यार, उसका आंसर दिल्ली था और लोग, हाँ मध्य प्रदेश उत्सव कहाँ मनाया जाता है, मुझे आज भी याद है लोग क्या क्या लगा के आए थे, भोपाल लगा के आए थे, है ना। तो पीएससी की आदत ऐसा कुछ ना कुछ एक झटका जरूर देती है, ठीक है, तो इसीलिए थोड़ा ध्यान से पढ़ना। चलिए नेक्स्ट, अब लास्ट हम बात कर रहे हैं किसकी, यशवंत राव होलकर सेकंड की बात कर रहे हैं। अभी तक हम किसकी बात कर रहे थे, ध्यान से थोड़ा क्रोनोलॉजी समझ लेना। पहले हमने बात करी तुकोजी राव होलकर सेकंड की, फिर हमने बात करी शिवाजी राव होलकर सेकंड की, ठीक है, और अब हम बात कर रहे हैं फिर तुकोजी राव होलकर थर्ड की, और अब हम बात कर रहे हैं यशवंत राव होलकर सेकंड की, है ना। पहले कौन थे तो वो आपको पता ही है। अरे हाँ, इसमें एक चीज़ तो मैं भूल ही गया, एक बहुत ही अच्छी चीज़ आपको बताना मैं भूल गया, एक मिनट का समय ले रहा हूँ। देखो तुकोजी राव होलकर पर वापस चल रहे हैं भैया। हाँ देखो, तुकोजी कहाँ गए यार, उन, अच्छा इसमें ईयर नहीं लिखा ना मैंने, इनकी डेथ का ईयर नहीं लिखा है, ठीक है। 1903 से 1926 तक राज किया, इनकी डेथ नहीं हुई थी 1926 में, है ना, याद रखिएगा इनकी डेथ नहीं हुई है 1926 में। आ, एक केस हुआ है, है ना, एक केस हो गया है। वो केस मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ कि वो केस क्या हुआ, बड़ा ही अद्भुत केस है। देखिए मैं लिख के लिख देता हूं जिससे आपको समझ में आए। देखिए 1926 में, 1926 में ये अपना पद खाली कर देते हैं। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि कौन अपना पद खाली करता है, तो याद रखेंगे ये पद कौन खाली करते हैं, तुकोजी राव होलकर थर्ड कर देते हैं। क्यों कर देते हैं थर्ड? क्योंकि अंग्रेज इनसे कहते हैं कि तुम इंडिया छोड़ दो, भारत से निकल जाओ, नहीं तो मजबूरन हमें तुम्हें सजा देनी पड़ेगी, है ना। इंडिया से क्या करो, तुम इंडिया से भाग जाओ, इंडिया से भाग जाओ। ऐसा क्यों सर, ऐसा क्यों सर कि इंडिया से भागना पड़ रहा है होलकर स्टेट के राजा को, होलकर स्टेट के राजा को भागना पड़ रहा है, ये तो गजब दिलचस्प स्टोरी हो गई सर। हाँ जी, 1926 में क्या होता है, एक लेडी है जिसका नाम है मुमताज, एक लेडी है जिसका नाम है मुमताज, है ना। ये मुमताज मुंबई चली जाती है, इंदौर से ये मुमताज मुंबई चली जाती है और मुंबई में किसी व्यापारी के साथ में ये रह रही होती है। और ये मुमताज का तुकोजीराव होलकर थर्ड से एक अच्छी मित्रता है, है ना। अब जब ये मुंबई जाती है तो ये मुंबई से कार में कहीं जा रहे होते हैं, ठीक है, ये कार में कहीं जा रहे होते हैं ठीक है। और इन पर होलकर स्टेट के सिपाही आकर गोलाबारी कर देते हैं, है ना, इन पर गोलाबारी कर देते हैं और इनकी डेथ हो जाती है मुमताज जी की, और इनके साथ में जो व्यापारी थे उनकी भी हो जाती है डेथ। अब ये सरे आम हुआ था, सभी जनता के सामने हुआ था, इसी वजह से डायरेक्ट केस बन रहा था। किस पर डायरेक्ट केस बन रहा था? तुकोजीराव होलकर पर। अब अंग्रेजों के दोस्त हैं ये, अंग्रेजों के दोस्त ने भाई बड़ी बड़ी उपाधियां दे रखी है अंग्रेजों ने तो इनको, ठीक है। अब अंग्रेज ब्रिटिशर कहते हैं भैया देखो अब तुम राज तो नहीं कर सकते क्योंकि हमारे ऊपर बहुत दबाव आ जाएगा, तो तुम चले जाओ, और ये छोड़ छाड़ कर चले जाते हैं। फिर यूरोप की सैर वैर करते हैं, बढ़िया यूरोप में घूमते रहते हैं और वहीं पर इनकी डेथ हो जाती है। अब इस पर आपको एक मूवी आई थी, है ना, इस पर एक मूवी आई थी, नाम है कुलीन कांटा, कुलीन कांटा, ठीक है। इस पर एक साइलेंट मूवी मूवी तक बनी है, बॉलीवुड की एक मूवी है, पढ़ लेना, गूगल कर लेना, मिलेगी आप, कुलीन कांटा। तो क्वेश्चन कभी आ जाए कि कुलीन कांटा मूवी के मुख्य किरदार किसे कहा जाता है, तो ये मेरे पीछे नाम पढ़ रहे हो, तुकोजी राव होलकर थर्ड को कुलीन कांटा का मुख्य किरदार कहा जाता है। आई बात समझ में? क्लियर हुआ कुलीन कांटा क्या है, क्या कहानी है, सारी चीजें? हाँ, साइलेंट पिक्चर है वो, समझ में आया आपको? अब आप सोचो किस लेवल के खोद खोद के हम लोग आपके लिए कंटेंट लेके आते हैं ताकि कुछ भी ना छूटे आपका, हर चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि क्या हुआ है। अब मैं इसके हीरो हीरोइन का नाम भी आपको बता दूं, पर वो नहीं पूछा जाएगा पीएससी में, है ना। पर ये बड़ा ही दिलचस्प वाक्य था जो मैंने आपके साथ शेयर किया। अब आप इसको लिख लेना आपकी भाषा में, जैसे आपको लिखना हो। हम बढ़ रहे हैं आगे किस पर, तो अब हम आ रहे हैं यशवंत राव होलकर पर, ठीक है। अब हम आ रहे हैं किस पर, यशवंत राव होलकर पर। अब यशवंत राव होलकर की बात करें तो यशवंत राव होलकर ये कौन है, तो यशवंत राव होलकर सेकंड है। पहली चीज इनके बारे में क्या लिखेंगे, तो last ruler of Holkar dynasty, Holkar vansh के आखिरी राजा, last ruler of Holkar dynasty, Holkar vansh के अंतिम राजा जो हुए वो कौन हुए, यशवंत राव होलकर सेकंड हुए। अब आपके मन में लग रहा होगा सर उषा राजे होलकर, रिचर्ड होलकर, ये सब वो सब इनके बच्चे थे। अब आपको पता होगा हमारे यहाँ पर एक आर्टिकल एक्टिवेट हो गया था 1950 में, अनुच्छेद नंबर 18, जिसने कहा उपाधियों का पदवी का अंत, है ना। तो अब ये राजा महाराजा तो कहलाएंगे नहीं, नवाब ववाब कुछ भी नहीं कहलाएंगे, तो ये कहानी पूरी खत्म हो गई। और वैसे भी 1948 में मर्जर हो गया, अब होलकर स्टेट जैसा कुछ बचा ही नहीं है, अब तो भारत संघ का हिस्सा हो गए हैं, केंद्रीय भारत का, सेंट्रल इंडिया का हिस्सा हो गए हैं, तो आगे वाले राजा कहलाएंगे ही नहीं। तो इसीलिए अगर क्वेश्चन पूछा जाता है कि आखिरी शासक होलकर वंश का कौन था, यशवंत राव होलकर द्वितीय जो है वो आखिरी शासक थे। इनका जन्म 1908 में हुआ, not very important from exam point of view. Death 1961 में हुई, that is also not very important from point of exam point of view. Bombay में डेथ हुई थी, आपको लिखना हो तो लिख लेना।
बंबई में इनकी डेथ हुई थी। रूल कब किया? 1926 में किया। आपको समझ में आई गया होगा 1926 से रूल करना क्यों चालू किया, क्योंकि वो चले गए थे भैया, है ना। अब 1948 में रूल करना बंद कर दिया, क्यों कर दिया? क्योंकि विलय पत्र पर साइन कर दिए थे, मर्जर पेपर पर साइन कर दिए थे। 1947 में देश आजाद हो गया था, लेकिन जो साइन करे गए वो मई 1948 में करे गए थे, इसीलिए मई 1948 तक हम क्या लेके चलते हैं, ये लेके चलते हैं, है ना। अब किसी किसी में डेट दी हुई है मई 1948, किसी में जून 1948 दिया है, पर पीएससी इतना गफलत वाला क्वेश्चन नहीं पूछेगा। 1948 याद रख लो, दैट्स इट, वो आपके लिए काम का है। इनके पिताजी कौन है? तुकोजीराव होलकर थर्ड है। माताजी कौन है? चंद्रवती बाई होलकर है, नॉट वेरी इंपॉर्टेंट. हाँ, अब मर्जर कब किया गया? तो देखो यहाँ पर मर्जर दिया है 16 जून और एक में मर्जर दिया जाता है 24 मई 1948, है ना। तो डेट आपसे नहीं पूछी जाएगी, फिर भी आप दोनों चाहो तो लिख लेना, जो भी आ जाए एग्जाम में ठोक देना। अब 1 जनवरी को 1950 को ये भारत केंद्रीय भारत के भाग बन गए, है ना। इन्हें उपराज प्रमुख की पोस्ट दी गई, है ना। अब उपराज प्रमुख क्या होता है? तो जो आज हम गवर्नर को कहते हैं ना, वैसे ही उपराज प्रमुख और राज प्रमुख हुआ करते थे। राज प्रमुख किसे बनाया गया? तो सिंधियाओं को राज प्रमुख बनाया गया था। और उपराज प्रमुख किसको बनाया गया? holkar vansh को बनाया गया, क्योंकि ये उस टाइम के दो सबसे शक्तिशाली डायनेस्टी जो है वो रूल कर रही थी। आपको पता होगा राजधानी भी दो बनी थी, एक बनी थी ग्वालियर, एक बनी थी इंदौर। ग्रीष्मकालीन राजधानी है ना, समर कैपिटल को किसको बनाया गया था? तो इंदौर को बनाया गया था। और विंटर कैपिटल किसे बनाया गया था? तो वो बनाया गया था उधर, ठीक है। अब ये बेसिक है, है ना, ये बेसिक था जो मैंने आपको बता दिया है। अब इंपॉर्टेंट चीजें क्या है जो हमको इनके उसमें देखनी है, उनके बारे में बात कर लेते हैं। अब इंपॉर्टेंट है यशवंतराव होलकर के द्वारा किस किस चीजों का निर्माण किया गया, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, है ना, वेरी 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 इंपॉर्टेंट जो है वो रहेगा। सबसे पहली चीज नंबर वन, यशवंत सागर बांध किस नदी पर बना हुआ है? बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। तो यशवंत सागर बांध गंभीर नदी पर बना हुआ है, है ना, एक ट्रिब्यूटरी है, सहायक नदी है ये। कब बनाया गया? 1939 में बनाया गया। किसने बनवाया? यशवंतराव होलकर ने ही बनवाया यशवंतराव यशवंत सागर बांध। फिर Holkar cricket academy, Holkar cricket academy की स्थापना, ये मैंने आपको एमपी के स्पोर्ट्स में अभी कुछ दिन पहले ही पढ़ाया था, है ना, सी के नायडू के नेतृत्व में। किसके नेतृत्व में? सी के नायडू के नेतृत्व में 1941 में, 1941 में क्रिकेट एकेडमी की शुरुआत करी। ये क्रिकेट के स्पोर्ट्स के बहुत बड़े फैन थे, है ना, स्पोर्ट्स बहुत खेलते थे, है ना। अब याद करो, अगर आपको लग रहा हो कि सर ये एग्जाम में से कुछ आते हैं क्या, तो एक गेम था ब्रिज, ये पीएससी ने पूछा है, ये खेल पीएससी पूछ चुकी है पहले ब्रिज खेल से संबंधित। और ये ब्रिज खेल का ओपन करने का श्रेय किसे जाता है? यशवंतराव होलकर को जाता है। इसी के लिए यशवंतराव होलकर द्वितीय जो है ये क्या करवाते हैं, एक चैंपियनशिप करवाते हैं ब्रिज में, है ना। इस खेल की एक चैंपियनशिप यशवंतराव होलकर के नाम से जो है वो करवाई जाती है, होलकर स्टेट जो करवाता है, नेशनल लेवल की चैंपियनशिप है, ठीक है। अब ये ब्रिज में कितने लोग होते हैं? तो चार खिलाड़ी होते हैं ब्रिज में। कितने खिलाड़ी होते हैं? चार खिलाड़ी होते हैं, दो टीम होती है, दो दो की टीम बनती है मतलब।
ठीक है, उस खेल को कहा जाता है क्या, ब्रिज कहा जाता है। तो वेरी इंपॉर्टेंट है, वो देख लेना। होलकर क्रिकेट अकेडमी की स्थापना भी इनके द्वारा करी गई। अब सी के नायडू का नेतृत्व में, मतलब होलकर क्रिकेट अकेडमी के पहले अध्यक्ष कौन बने, सी के नायडू। अब याद रखना सी के नायडू का एमपी से कोई रिलेशन नहीं है, है ना, ये साउथ से बुलवाए गए थे, किसके द्वारा, यशवंतराव होलकर सेकंड के द्वारा। फिर बीजासन टेकरी टेम्पल, अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज है, ध्यान देना, इसमें दो चीजें चल रही हैं, मैंने बहुत सारी चीजें खंगाल दी हैं, मैं दोनों ही आपको बता देता हूँ। बीजासन जो मंदिर है इसकी स्थापना ऐसी बताई जाती है कि 1770 में करी गई थी, है ना, 1770 में करी गई थी। और एक बताई जाती है कि इसकी स्थापना 1920 में करी गई थी, 1920 में करी गई थी। तो हम ये मान सकते हैं कि इधर मंदिर बन गया था और उसका फिर रिनोवेशन करा के 1920 किया गया, है ना। पर अब ऑप्शन में वो क्या दे दे हमें उसके बारे में आइडिया नहीं है, तो इसलिए मैंने दोनों का लिख दिया है। 1920 आता है तो यशवंतराव होलकर सेकंड और 1770 आता तो शिवाजी राव होलकर अपने को लगाना है, तो विशेष तौर पर इसका ध्यान रखिएगा। फिर एम वाई हॉस्पिटल, है ना, M Y hospital, Yashwantrao hospital, इन्हीं के नाम पर इन्होंने हॉस्पिटल खोला। 1948 में इसका काम चालू हुआ है। This is very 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 important. M Y hospital VYAPAM का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ध्यान से सुनो इसके बारे में। ये हॉस्पिटल का निर्माण ही 1948 में चालू हुआ है, खत्म नहीं, निर्माण ही 1948 में चालू हुआ है, बना तो बहुत बाद में जाके था, लेकिन जब ये बना तो ये एशिया का सबसे बड़ा सरकारी हॉस्पिटल होता था। इतना बड़ा हॉस्पिटल जो है यशवंतराव होलकर ने खुलवाया था, है ना। और ये जो हॉस्पिटल है ये पहला सरकारी हॉस्पिटल है जिसको कंप्यूटरीकृत किया गया था, है ना, जिसमें कंप्यूटराइजेशन जो है वो किया गया था। तो ये पॉइंट भी आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, और ये तीनों चारों तो है ही। बात क्लियर हुई, समझ में आई मैंने क्या कहा आप लोगों से? इतनी चीज़ें समझ में आ गई क्या? लिख लो फटाफट इसको, तो फिर मैं आगे के फैक्ट बताऊँ आपको। तब तक मैं पानी वानी पी लेता हूँ। चलिए अब इसके आगे की कहानी को शुरू करते हैं। चलिए अब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो देख लो, है ना। पोस्टेज ऑफ स्टैंप किसके द्वारा चालू किया गया, है ना। डाक टिकट किसके द्वारा जारी किए गए, तो डाक टिकट जारी करने वाले व्यक्ति थे अठारह में डाक टिकट जारी करे गए और तुकोजी राव होलकर सेकंड के टाइम पर जारी करे गए, ठीक है। अब छतरियों की बात कर लेते हैं। कुछ छतरियां आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, छतरी से क्वेश्चन पहले भी पूछे गए हैं। देखो सेंटोपाथ ऑफ कृष्णाबाई, कृष्णाबाई की छतरी, मैंने कहा था कृष्णाबाई अपने लिए इंपॉर्टेंट है, है ना। कृष्णाबाई की छतरी जो कि यशवंतराव होलकर की पत्नी है, ये आपको कहाँ देखने को मिलेगी? इंदौर में देखने को मिलेगी, कान नदी के पास में। ये खान नहीं है, कान नदी है, उसके पास में आपको ये छतरी देखने को मिलती है। बोलिया सरकार की छतरी आपको कहाँ देखने को मिलती है? अब ये क्वेश्चन आ सकता है, बड़ा नाम है, अच्छा मतलब बड़ा नाम मतलब बोलने में भारी लगता है, और ये आपने कहीं पर पढ़ा नहीं है, है ना। मतलब ये होलकर से दिखता नहीं है कि ये होलकर ही होंगी।
अब बोलिया सरकार की छतरी आपको कहाँ देखने को मिलेगी? तो इंदौर में एमजी रोड के पास में ही आपको बोलिया सरकार की छतरी देखने को मिलेगी। अब सर ये बोलिया सरकार है कौन? तो बोलिया सरकार जो है ना, ये भीमाबाई होलकर के बेटे हैं, ठीक है, भीमाबाई होलकर के। और भीमाबाई होलकर कौन है? तो यशवंतराव होलकर की लड़की है। किसकी लड़की है? यशवंतराव होलकर की। यशवंतराव होलकर की पत्नी का और यशवंतराव होलकर के पोते का, है ना, दोनों की ही छतरी आपको कहाँ देखने को मिलेंगी? इंदौर में देखने को मिल जाएंगी। वेरी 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 इंपॉर्टेंट, ठीक है, तो विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा। तीसरा है सेंटोपाथ ऑफ हरिराव होलकर। अब याद आ रहा है ये हरिराव होलकर नाम का एक राजा था तुकोजीराव होलकर के पहले, सेकंड के पहले, है ना। वो हरिराव होलकर की छतरी भी आपको कहाँ देखने को मिलेगी? इंदौर में ही देखने को मिलेगी। तो ये इंपॉर्टेंट है छतरी वाला। फिर आप छतरी बाग के बारे में भी बता देता हूँ, कुछ छतरी आपको क्योंकि महेश्वर में भी मिलती है, है ना, कुछ छतरियां महेश्वर में मिलेगी, कुछ छतरी भिंड में मिलेगी, कुछ छतरी आपको महानपुरा में मिलेगी, इसीलिए इसको ध्यान रखना थोड़ा। अब यहां पर देखो 1919 में म्युनिसिपालिटी, म्युनिसिपालिटी की शुरुआत जो है वो कहां पर हुई है? तो म्युनिसिपालिटी की शुरुआत हुई है 1919 में इंदौर में, ठीक है, नगर पालिका की। और पंचायत लेजिस्लेशन कब चालू हुए हैं? 1909 में हुए हैं। ये डायरेक्टली पूछा जा सकता है, स्टार मार्क कर लेना म्युनिसिपालिटी को और नगर पालिका को। अब अहिल्याबाई होलकर ने छतरी बाग की स्थापना कब करवाई थी? 1754 में छतरी बाग की स्थापना करवाई थी। अब यहां पर देखो छतरी बाग की स्थापना अहिल्याबाई होलकर ने करवा दी है 1754 में, 1754 में। लेकिन क्या अहिल्याबाई शासन कर रही है क्या? अहिल्याबाई शासन कर रही है क्या? तो आंसर है नहीं। अहिल्याबाई का टाइम याद है ना, 1767 में आएंगे अहिल्याबाई से पंचानवे तक। तो थोड़ा ध्यान देना क्वेश्चन में पूछा क्या जा रहा है। अगर वहां लिखा हुआ है विच रूलर एस्टेब्लिश्ड, है ना, किस होलकर शासक ने छतरी बाग लगवाई, तो आंसर क्या आ जाएगा? मल्हार राव होलकर आ जाएगा। लेकिन अगर आ जाता है कि भाई किसने छतरी बाग बनवाया, तो अहिल्याबाई होलकर आपको ध्यान रखना है, ठीक है। वैसे ही अहिल्याबाई होलकर में एक और चीज याद रखना, 1735, 1735, 1735 में क्या होता है? खजराना गणेश, चमत्कारिक जगह, खजराना गणेश टेम्पल, इसको एक तरीके से ये मंदिर जो है ये बनाया जाता है। अब ये मंदिर तो पहले भी था, गणेश जी की मूर्ति भी पहले ही थी, सब कुछ पहले ही था, लेकिन औरंगजेब की नीतियों के चक्कर में, औरंगजेब की नीतियों के चक्कर में इसे गणेश जी की मूर्ति को जो है वो छुपा दिया गया था कुएं में। 1707 में औरंगजेब की डेथ हो जाती है और फाइनली फिर 1735 में बढ़िया शानदार सा मंदिर जो है बनाया जाता है। तो ये भी किसका टाइम पर आएगा? अहिल्याबाई होलकर के ही। लेकिन अगर आपसे रूलर पूछ ले तो रूलर कौन हो गए? मल्हार राव होलकर हो गए। तो ध्यान रखिएगा, रूलर पूछा, जब वहां शासक लिखा हुआ है तभी मल्हार राव होलकर लगाना, नहीं तो अहिल्याबाई होलकर। फिर छतरी ऑफ खांडेराव होलकर एंड गौतमी बाई, गौतमी बाई की और खांडेराव होलकर की छतरी आपको कहाँ देखने को मिलेगी? तो ये छतरी आपको आ, महेश्वर में देखने को मिलेगी।
किसकी? खांडेराव होलकर की छतरी और गौतमी बाई की। गौतमी बाई याद आ रही है? कृष्णाबाई गौतमी बाई दो बताई थी, कृष्णाबाई तो अभी बता दिया इंदौर में, गौतमी बाई और खांडेराव होलकर, इन दोनों की छतरी कहां पर है? महेश्वर में है। फिर इंपॉर्टेंट चीज आती है तीसरी, है ना। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज क्या है? गौतमपुरा। अगर आपने नाम सुना हो, अगर आप इंदौर में कुछ सालों से रह रहे हैं, थोड़ा घूमे फिरे हैं, तो आपको पता होगा गौतमपुरा के बारे में, है ना। तो ये गौतमपुरा जो जगह है, ये नाम कहाँ से आया? गौतमा बाई के नाम पर रखा गया। फिर एक नाम है कृष्णपुरा, कृष्णपुरा ब्रिज, नाम सुना होगा आपने, अभी करंट में था भी, ब्रिज ब्रिज टूट गया था इधर से, है ना। तो कृष्णपुरा ये किसके नाम पर है? कृष्णाबाई के नाम पर। तो एक के नाम पर क्या है? कृष्णपुरा, एक के नाम पर गौतमपुरा। किसने किया? यशवंतराव होलकर के द्वारा। किसके द्वारा किया गया? यशवंतराव होलकर के द्वारा। कौन सा यशवंतराव होलकर है? सेकंड वाला है, ठीक है। महेश्वर में आपको और किसकी छतरी मिलेगी? विठोजी राव होलकर। अब विठोजी राव होलकर कौन है? यशवंतराव होलकर के भाई है और अहिल्याबाई की। इनकी छतरी भी आपको कहाँ देखने को मिलेगी? महेश्वर में इनकी छतरी जो है वो देखने को मिलेगी। क्लियर है बात? इतनी समझ में आई क्या सारी कहानी अभी तक की? क्लियर है? इतनी चीजें समझ में आ गई आपको? ठीक है, चलिए अब इसके आगे बढ़ते हैं। हाँ, अब इसके आगे बढ़ने से पहले अब कुछ चीजें मैं आपको लिखवा रहा हूं, वो आपको लिखनी पड़ेंगी, मैं स्लाइड में नहीं डाल पाया था, है ना। तो वो इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे, तो इनको आपको लिखते चलना है, है ना। मैं भी लिखूंगा, आपको भी लिखना रहेगा। देखिए, सबसे पहले एडवर्ड हॉल 1904 में बना, उसी को टाउन हॉल कहा गया, उसी को गांधी हॉल कहा गया, और स्थापना कब हुई है? 1904 में हुई है। इसका आर्किटेक्चर, स्थापत्य कला किसके द्वारा दिया गया या इसकी डिजाइनिंग कौन करने वाला व्यक्ति था? तो एक व्यक्ति है जिसका नाम क्या है? चार्ल्स फ्रेडरिक इसका नाम है। क्या नाम है? चार्ल्स फ्रेडरिक इसका नाम है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, है ना। वास्तुकार कौन है? चार्ल्स फ्रेडरिक है। फिर दूसरा लाल बाग पैलेस। लाल बाग पैलेस का निर्माण कब हुआ? 1886 से लेकर 1921 तक में इसका निर्माण हुआ है, है ना। 1886 से इसका निर्माण चालू हो गया था। तो 1886 में कौन था? तो इसका निर्माण तुकोजी राव के टाइम से चालू हो गया था। आपको याद होगा तुकोजी राव सेकंड 1886 तक रहे थे, है ना। और उसके बाद में कौन आए थे? फिर शिवाजी राव आ गए थे, शिवाजी राव आ गए थे, है ना। और शिवाजी राव ने फिर 1886 से लेकर 1886 से लेकर 1926 तक ये रहे थे, है ना। अब 1921 में ही ये बनकर कंप्लीट हो गया था। क्लियर है? तो ये इंपॉर्टेंट है, विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा, है ना, लाल बाग पैलेस के बारे में।
यहाँ तक लिख लिया हो तो बता देना, तो मैं इसके आगे का आपको बता देता हूँ। कुछ चीज़ें और हैं जो हमें लिखनी है, वो मैं लिख नहीं पाया था, स्लाइड में डाल नहीं पाया था। हाँ, अब लाल बाग पैलेस में एक और चीज़ ध्यान रखिएगा, ये लाल बाग पैलेस जो है, ये लाल बाग पैलेस जो है, है ना, ये लाल बाग पैलेस को किस तरीके से बनाया गया था, ये किस तरीके से बनाया गया था, तो ये यूरोपियन शैली में बना था। किस शैली में बना था? यूरोपियन शैली में बना था, है ना, यूरोपियन स्टाइल में बना था। और ये किसकी नकल है? तो बकिंगहम पैलेस की नकल है। किसकी नकल है? तो याद रखिएगा बकिंगहम पैलेस। और बकिंगहम पैलेस कहाँ पर है? तो जहां पर क्वीन विक्टोरिया रहती थी ना, उस जगह को कहा जाता था बकिंगहम पैलेस, तो इसकी नकल है ये। अब क्वेश्चन कभी आ जाए आपसे कि भाई किसकी नकल है आ, लाल बाग पैलेस, तो याद रखेंगे लाल बाग पैलेस बकिंगहम पैलेस की नकल है, जो कि लंदन में है, क्वीन विक्टोरिया का हुआ करता था। फिर इसी में एक और चीज लिख लेना, इसी में एक और चीज लिख लेना, किस मूवी की शूटिंग हुई है यहाँ पर, तो लाल बाग पैलेस में ही आपको कलंक मूवी की शूटिंग देखने को मिलेगी, है ना। कलंक मूवी जो आई थी, जो बॉलीवुड पर भी एक कलंक थी एक तरीके से, वो मूवी की शूटिंग जो है वो यहीं पर हुई है, ठीक है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट है, इसको आप लिख लेना लाल बाग पैलेस के बारे में कि कलंक मूवी की शूटिंग जो है वो यहाँ पर हुई है। फिर अभी इसका रेनोवेशन हो रहा है, है ना, इसका रेनोवेशन जो है वो करवाया जा रहा है, रेनोवेशन जो है अभी चल रहा है। अब ये लाल बाग में नहीं, पर ये है बहुत अच्छा, ये ये बहुत अच्छा लाल बाग पैलेस सही में बहुत अच्छा बना हुआ है। इसमें बहुत गुलाबों का एक गार्डन हुआ करता था, अब तो नहीं है, इसे 1978 के बाद खाली कर दिया गया था, तो फिर तो हट गया वो सब, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट रहा था ये लाल बाग पैलेस। खजराना मंदिर के बारे में मैंने आपको बता दिया है। अब अगला एक नाम लिखो, माणिक बाग। ये नाम सुना क्या, माणिक बाग? तो बोला हाँ माणिक चंद सुना, माणिक बाग नहीं सुना। अरे एक और है माणिक बाग भी है, ऊंचे लो ऊंची पसंद, माणिक बाग, ठीक है। इसे ही और क्या कहा जाता है, तो इसे ही जेम गार्डन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जेम गार्डन कहा जाता है, है ना। इसे ही क्या कहा जाता है? जेम गार्डन कहा जाता है। इसे ही रूबी गार्डन कहा जाता है, है ना। रूबी गार्डन भी किसे कहा जाता है? इसी माणिक बाग को रूबी गार्डन भी कहा जाता है।
अब इसका निर्माण किसने करवाया था? माणिक बाग का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? तो यशवंत राव, यशवंत राव होलकर सेकंड के द्वारा करवाया गया था। यशवंत राव होलकर सेकंड के द्वारा करवाया गया था। कब करवाया गया था? 1930 में इसका निर्माण करवाया गया था। फिर तीसरा है इसके वास्तुकार, इसके डिजाइनर। तो इधर डिजाइनर का नाम भी लिख लीजिए, है ना, जिसने डिजाइन तैयार किया था इसका माणिक बाग का, तो नाम है एकार्ट म्यूथेसियस, एकार्ट म्यूथेसियस, एकार्ट म्यूथेसियस, ये डिजाइनर है इसके। इतना लिख लिया क्या? इतना लिख लिया तो बताओ। अब ये माणिक बाग बनवाया किसके लिए था? यशवंतराव होलकर ने, तो वो भी लिख लेना। ये बनवाया था इनकी रानी के लिए कि भाई इनकी रानी और ये जो है वो यहीं रहेंगे, ठीक है। अब ये किसके लिए बनवाया गया था? फॉर, फॉर संयोगिता बाई होलकर, संयोगिता बाई होलकर। 80 कमरे थे इसमें, 80 कमरे। माणिक बाग में कितने कमरे थे? 80 कमरे थे। अब इसमें इंपॉर्टेंट क्या है? अब इंपॉर्टेंट देखो, ध्यान से सुनो, ये नाम भी सुना क्या? संयोगितागंज थाना, संयोगितागंज। अब समझ में आया ये संयोगिता कौन है? ये कौन है संयोगिता? ठीक है, यशवंतराव होलकर सेकंड की वाइफ हुआ करती थी, जिनका नाम क्या था? संयोगिता नाम था, और उन्हीं के नाम पर एक जगह बसाई गई जिसे क्या कहा गया? संयोगिता गंज जो है वो कहा गया। फिर इसमें एक और इंपॉर्टेंट चीज लिख लेना, ये जो संयोगिता है ना, ये जो संयोगिता मैडम है, है ना, ये कहाँ की थी? तो ये थी स्विट्जरलैंड की, born in Switzerland, born in Switzerland. और डेथ कहाँ हुई थी इनकी? तो इनकी डेथ भी हो गई थी स्विट्जरलैंड में ही, इनकी डेथ भी हो गई थी स्विट्जरलैंड में। यशवंतराव होलकर की तीन बीवियां थी, तीनों बीवी बाहर से थी, भारत की कोई भी नहीं थी, ठीक है। और इन्हीं की बेटी है उषा राजे होलकर, इन्हीं की बेटी है उषा राजे होलकर, ठीक है। तो याद रख लेना, इन्हीं की बेटी कौन है? डॉटर संयोगिता जी की कौन है? डॉटर कौन है? उषा राजे होलकर।
उषा राजे होलकर, इन्हीं के नाम पर एक स्टेडियम है उषा राजे, है ना, आपको पता ही है अच्छे से। चलो यहाँ तक समझ में आ गई कहानी, लिख लिया गया ये सारा, तो आगे बढ़े। ठीक है, अब चलो अब एक का नाम लिखा है तो फिर दूसरी बुरा मान जाएंगी, दोनों के बाकी दो के भी लिखी लो नाम हाथों हाथ। चलिए एक का नाम लिखिए मार्गरेट होलकर। संयोगिता के बाद सेकंड वाली जो बनी है ना, सेकंड वाइफ का नाम क्या था? मार्गरेट होलकर, मार्गारेट होलकर। और थर्ड वाइफ का नाम भी लिख लेंगे, तीसरी वाइफ का नाम भी लिख लेंगे। अब ये विदेशी नाम है इसलिए मैं लिखवा रहा हूँ, नहीं तो नहीं लिखवाता, पर कभी पूछ ले कुछ तो। यूफेमिया होलकर। अब आप तो नकार ही दोगे कि नहीं नहीं ऐसा कोई था ही नहीं, पर भैया ये थी, ये रानी थी यूफेमिया होलकर। ठीक है, इतना लिख लो तो बताना, तो आगे बढ़ाएं कहानी को। लिख लिया इतना? हाँ, ये सेकंड वाली से डिवोर्स ले लिया था, सेकंड वाली से डिवोर्स ले लिया था, बिल्कुल सही। ठीक है, इनकी डेथ हो नहीं, इनकी नहीं, इनकी डेथ हो गई थी तेईस वर्ष की उम्र में ही, तेईस वर्ष की उम्र में इनकी डेथ हो गई थी संयोगिता जी की, और मार्गारेट होलकर से इन्होंने डिवोर्स ले लिया था, और यूफेमिया होलकर फिर आगे भी रही थी। चलिए अब इसके बाद नेक्स्ट लिख लीजिए यशवंत क्लब। अगली हेडिंग डालिए Yashwant club. Yashwant club, Yashwant club की स्थापना कब करी गई थी? तो ये यशवंत क्लब की स्थापना 1930 में करी गई थी, 1930 में करी गई थी, और आज भी आपको यशवंत क्लब जो है वो देखने को मिल जाएगा, है ना। यशवंत राव होलकर के द्वारा ही यशवंत क्लब की स्थापना जो है वो करी गई थी। चौदह एकड़ में फैला हुआ है यशवंत क्लब। फिर अगला लिखिए दिल्ली कॉलेज, दूसरा लिखिए Delhi college. Delhi college, Delhi college की स्थापना कब हुई थी? 1870 में इसकी स्थापना हुई थी, है ना। दिल्ली कॉलेज की स्थापना कब हुई थी? 1870 में दिल्ली कॉलेज की स्थापना हुई थी। फिर इसके बाद में नेक्स्ट लिखेंगे 1876 में इसका नाम बदलकर कर दिया गया था East Rajkumar school, East Rajkumar college, East Rajkumar college.
अब क्वेश्चन कैसा आ जाएगा, इनमें से किसे ईस्ट राजकुमार कॉलेज कहा जाता है, है ना। तो याद रखिएगा दिल्ली कॉलेज को ही ईस्ट राजकुमार कॉलेज जो है वो कहा जाता है, है ना। और अट्ठारह सौ बयासी में, 1882 में, 1882 में इसे क्या कहा जाने लग गया, इसे कहा जाने लग गया दिल्ली कॉलेज। हाँ, इसको एक काम करो, इसको ऐसा लिख लो, इसको ऐसा लिखो, इसे पहले रेसिडेंसी कॉलेज कहा जाता था। इसे क्या कहा जाता था, रेसिडेंसी कॉलेज कहा जाता था। इसके नाम से इसकी शुरुआत हुई थी, रेसिडेंसी कॉलेज के नाम से शुरुआत हुई थी 1870 में। फिर आगे चलकर 1876 में इसका नाम बदलकर ईस्ट राजकुमार कॉलेज कर दिया गया और फाइनली 1882 में इसका नाम बदलकर दिल्ली कॉलेज कर दिया गया। अब ये दिल्ली कॉलेज में दिल्ली कौन है, तो बोले दिल्ली वाला दिल्ली है, नहीं ये दिल्ली वाला दिल्ली नहीं है, ये एक व्यक्ति है जिसका नाम है हेनरी डेली। हेनरी डेली अंग्रेज व्यक्ति है, इसके नाम पर यह कॉलेज रखा गया है, इसका नाम रखा गया है, है ना। तो याद रखना किसके नाम पर है, हेनरी डेली के नाम पर यह कॉलेज का नाम रखा गया, दिल्ली कॉलेज। चलिए यहाँ तक कहानी क्लियर है क्या, समझ में आ गई क्या भैया? फटाफट बता दो तो मैं आगे की बात बताऊँ आपको फिर। ठीक है, चलिए, ठीक है, चलिए। तो it was all about Holkar dynasty, Holkar vansh के बारे में पूरी कहानी थी जो I hope आपको समझ में आ गई होगी कि आपको क्या क्या चीज़ें पढ़नी है, क्या क्या चीज़ें छोड़ सकते हो आप, है ना। तो ये पूरी holkar dynasty हमारी समाप्त होती है, है ना। अब इसके बाद में, है ना, अब ये Unacademy के फीचर्स है। अगर आप Unacademy पर अभी तक नहीं है तो आप इस फीचर्स का फायदा उठा सकते हैं कि आप क्लास अटेंड कर सकते हैं, लाइव क्लास को अटेंड कर सकते हैं। करना क्या, गूगल प्ले स्टोर पर जाइए, एप्लीकेशन को डाउनलोड करिए, नंबर डालिए, VYAPAM MPPSC and VYAPAM goal select करिए, इस तरीके से दिखेगा आपको और आप क्लास देख सकते हैं। क्लास में क्या मिलेगा तो आपको एमसीक्यू करने को मिल जाएंगे, लाइव क्लास में थ्योरी देखने को मिल जाएगी, है ना, और आप क्लास को कहीं से बैठे भी देख सकते हैं। अब Subscription आपको लेना है तो दो तरह के Subscription, एक प्लस Subscription, एक मेंटरशिप। मेंटरशिप में आपके डाउट सॉल्व करे जाते हैं, स्ट्रेटेजी डिस्कस करी जाती है एंड सो ऑन, है ना, वन टू वन रहता है, कोई दिक्कत नहीं। जनवरी में ये तीन बैच है, पाँच जनवरी, बारह जनवरी, उन्नीस जनवरी और दिसंबर में तीन बैच है, आठ, पंद्रह, बाईस। मैं क्या पढ़ा रहा हूँ तो मेरा एक बैच बाईस दिसंबर को चालू हुआ जिसमें इंडियन पॉलिटी एंड गवर्नेंस, भारतीय राज व्यवस्था एवं प्रशासन में पढ़ा रहा हूँ, है ना। फिर नेक्स्ट अगर बात करें तो पंद्रह दिसंबर वाले में भी इंडियन पॉलिटी एंड गवर्नेंस मेरे द्वारा पढ़ाया जा रहा है, है ना। अब आपका कर्तव्य क्या बनता है तो आपका कर्तव्य बनता है दो, है ना। अब मैं क्या क्या है वो सुन लेना, तभी आपको अच्छे से चीज समझ में आएगी। कर्तव्य नंबर पहला, जिसने अभी तक लाइक बटन नहीं दबाया लाइक बटन दबा देना, ठीक है। दूसरा, इसको शेयर कर दीजिएगा ताकि दूसरे लोगों को भी पता लगे, जिनको भी आप चाहते हो कि भाई उनको भी इसके बारे में पता लगे, उनके लिए। पॉइंट नंबर थ्री, इसके एमसीक्यू सेशन इसी वीक में लेके आऊँगा, है ना, एमसीक्यू सेशन इसी वीक में लेके आऊँगा, ठीक है। अब ये या तो यूट्यूब पर आएंगे या फिर स्पेशल क्लास में आएंगे, जहां पर भी आएंगे आपको वहां पर होना है। जब भी आप अगर Unacademy पर आते हैं तो मेरा कोड लिख लीजिए, ये आपको काम आएगा, चाहे आप Subscription लेना हो या आपको लाइव क्लास देखनी हो। ये ANSH10LIVE मेरा कोड है, ये लिख के रख लो, ये आपको हेल्प करेगा। क्लियर। अब हम लोग करने क्या वाले हैं तो holkar dynasty का जितना भी आपने पढ़ा हुआ है वो सारे के सारे एमसीक्यू मैं आपको एक बार करा दूंगा। अब उसके लिए मैं टाइम दे रहा हूँ, दो तीन दिन का आपके पास में समय है, आप दो तीन दिन में से अच्छे से पढ़ लो, रिवाइज कर लो, समझ लो चीज़ों को। कोई दिक्कत आती है, कोई डाउट आता है, कुछ ऐसी चीज़ जो आपको नहीं समझ में आ रही है या आपको कुछ और डाउट आ रहा है तो कमेंट सेक्शन क्लास के बाद भी खुला हुआ रहता है, आप उसमें कमेंट कर दीजिए। मुझे जब भी मौका मिलेगा, टाइम मिलेगा, मैं देख लूँगा। और अगली क्लास जो आएगी, जो कि आएगी आपकी सिंधिया डायनेस्टी की, तो सिंधिया डायनेस्टी वाली क्लास में मैं उस क्वेश्चन को रिजॉल्व करके फिर ही उसके बाद कहानी को आगे बढ़ाएंगे। देखिए मुद्दा बस इतना सा है कि हम चाहते हैं Unacademy और मैं, हम मिलकर चाहते हैं कि आप इस बार पेपर निकालें, एनी हाउ पेपर निकालें। हम हमारे तरफ से हर संभव चीज़ करने की कोशिश करेंगे। आपको बस इतना करना है कि डेडिकेशन रखिए कि भाई हमें इस बार पेपर निकालना है। अभी समय है, पर्याप्त समय है, अगर आप कोशिश करोगे तो निकल जाएगा, लेकिन इधर उधर भटकने की जगह सिंगल जगह डेडिकेटेड होकर दिमाग का उपयोग करके तैयारी चालू करिए। इधर उधर भागने से आप बहुत सारा टाइम वेस्ट कर देते हैं और अब टाइम वेस्ट करने का तो समय बिल्कुल नहीं बचा है, ठीक है। तो इसी उम्मीद के साथ कि आपको अच्छी क्लास लगी होगी, है ना। मिलेंगे अब अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत सभी को, जय श्री कृष्णा, जय श्री महाकाल।